हेलो बेटा, कैसे हो सब लोग? स्वागत है आपका PW के इस प्लेटफॉर्म में। मैं हूं अस्मिता मैम और Eklavya 2.0 इस बैच में आज हम आपके लिए एक नया लेक्चर लेके आए हैं और इस लेक्चर में हम लेसन जो कवर करेंगे उसका नाम है ENHANCEMENT OF FOOD PRODUCTION। अगर मैं बोर्ड के एग्ज़ाम की बात करूँ तो हमारा Maharashtra Board जो है उसकी जो एग्ज़ाम होती है हमारी, उस उस एग्ज़ाम में ये जो लेसन है चार मार्क के लिए आता है। विथ ऑप्शन अगर आप कंसिडर करो तो छः मार्क के लिए ये वेटेज, मतलब इस लेसन से क्वेश्चंस आएंगे। वही अगर मैं सीईटी की बात करूँ, mht-CET की, तो mht-CET के एग्जाम में इस लेसन का वेटेज है करीब फाइव मार्क्स का, मतलब पांच सवाल तो आ ही जाते हैं आराम से। थोड़ा शिफ्ट वाइज डिफ, मतलब डिफरेंट हो सकता है, शायद किसी शिफ्ट में तीन ही सवाल आए, किसी में पाँच आ गए, किसी में सात आ गए, है ना। बट ऑन एन एवरेज अगर हम देखें तो हमको नज़र आ रहा है कि भैया ये लेसन जो है इसमें से करीब पाँच मार्क के सवाल ऑन एन एवरेज तो आ ही रहे हैं, है ना। तो लेसन देखो यार, स्किप तो करना कभी पॉसिबल होगा ही नहीं हमारे लिए, कोई भी लेसन स्किप कर ही नहीं सकते, है ना, क्योंकि भैया हर लेसन का अपना अलग इंपॉर्टेंस है। अब एनालिसिस तो समझ लिए हम, है ना। अब देखो एक चीज़ मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि they say that no poison can kill a positive thinker and there is no cure for a negative thinker. अब आप जो हो भैया, आपको नेगेटिव थिंकर नहीं बनना है, you have to be a positive thinker. अब ये मैं क्यों बताना चाह रही हूँ, देखो आज की तारीख है भाई बारह सितंबर, है ना। एग्ज़ाम जो है आ रही है हमारी ग्यारह फरवरी से, तो टाइम जो है ये लिमिटेड है and it is very natural to feel a bit negative, है ना। नेगेटिव फील करना ये कोई मतलब बुरी बात नहीं है, नेचुरल चीज़ है बिल्कुल। बट बात मुझे ये बतानी है कि भैया ये बर्डन अगर हम हमारे दिमाग में रखेंगे, ये नेगेटिविटी अगर रखेंगे सिर्फ कि मैम बहुत ज़्यादा बैकलॉग है, कि ऐसे करूँ कुछ समझ में नहीं आ रहा, उससे अच्छा एक काम करते करते ही नहीं है, नेक्स्ट साल देख लेंगे। मतलब ऐसे भी बच्चे होते हैं अपने, बोलते हैं कि जान दो अभी तो कैसे तैसे एग्जाम दे देंगे, टाइम पास करते हुए एक साल का ड्रॉप लेंगे और बाद में भैया mht-CET एक और बार रिपीट कर लेंगे। मत करो यार ऐसे। अब देखो टाइम जो है, time is very limited, I understand, ठीक है, बट टाइम लिमिटेड है इसका मतलब आप एफर्ट लगा सकते हो ना उस लिमिटेड टाइम में भी। ऐसा तो नहीं है हाथ पे हाथ धरे रख जाओगे और बोलेंगे छोड़ो यार बाद में देख लेंगे, ठीक है। देखो कंपटीशन जो है एवरी ईयर बढ़ते जा रही है, है ना। तो ये ये ख्याल अभी के लिए तो दिमाग में लाना ही नहीं है कि भैया रिपीट कर लेंगे सीईटी को और नेक्स्ट नेक्स्ट वाले ईयर में मस्त हमको क्या मिलेगा, बिल्कुल पूरा साल मिल जाएगा, हमको बोर्ड की भी, भी मतलब टेंशन नहीं रहेगी, पूरा हम अपने आप को डेडिकेट कर लेंगे भाई सीईटी के लिए। इतने डिल्यूजन में मत जाइए, है ना, ये डिल्यूजनल हो गया। दूसरा डिल्यूजन बताऊं मैं आपको, कुछ बच्चे जो है इनके दिमाग में ये डिल्यूजन होता है कि भैया हम तो होशियार हैं, है ना, हम क्या करेंगे, ग्यारह फरवरी से एग्ज़ाम है ना, तो हम एग्ज़ाम मतलब पढ़ाई के लिए बैठ जाएंगे एक फरवरी, फरवरी, एक फरवरी को। अब एक फरवरी को तुम पढ़ाई पे बैठोगे, ग्यारह फरवरी से पेपर है, हर पेपर के बीच में एक या दो दिन की हार्डली शायद गैप मिलेगी। फिर सोचोगे अरे यार मेरी तो पढ़ाई नहीं हो रही है, फिर अलग टेंशन में चले जाते हो, अलग कोमा में, फिर न जाने वो कॉपी करना ये करना वो सब पढ़ना नहीं है उन सारे चक्कर में, है ना। बट मैं बता रही हूँ कि ये साइकोलॉजी हो जाती है, फिर टेंशन अलग आ रहा है, वो टेंशन के मारे पढ़ाई अलग नहीं हो रही, तो ऐसी चीज़ें जो है ये आगे बढ़ते ही जाएगी। तो भैया टाइम है ना अपने पास, बारह सितंबर से लेके ग्यारह फरवरी तक, तुम छोड़ दो अठारह जनवरी से आपके प्रैक्टिकल हो रहे हैं, तो अपन कंसिडर करते हैं ना सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी। वैसे देखा जाए तो पाँच, अपन चार ही महीने पकड़ते हैं ना, चार महीने हैं भैया तुम्हारे पास। अब चार महीने में दिन कितने हैं, करीब एक सौ बीस दिन है ना। बायोलॉजी की मैं बात करूँ, बायोलॉजी में पंद्रह लेसन है भैया, पंद्रह लेसन, वन ट्वेंटी डेज है तुम्हारे पास। मैं ये नहीं बोल रही एक सौ बीस दिन में तुम पंद्रह लेसन कंप्लीट करो, नहीं <laughs> बिल्कुल नहीं। अरे भैया वन ट्वेंटी डेज है, तीस दिन निकालो, एक लेसन को कंप्लीट करने में दो दिन ले लो ना तुम, एक महीने में बायोलॉजी कंप्लीट। इधर अपने वन शॉट तो आ ही जा रहे हैं, सेम लॉजिक बाकी सब्जेक्ट को भी लगा दो, है ना। तो सिलेबस क्यों नहीं कवर होगा, सिलेबस तो बिल्कुल कवर होता है, बट ये प्लान जो है, ये प्लानिंग भी तो चाहिए हमारी, वरना वही डिल्यूजनल नहीं बनना है, पॉजिटिव थिंकर बनना है भैया हमको। एक पॉजिटिव नोट पे हमारा वर्क चलना चाहिए, है ना। चलो तो भाषण बहुत हो गया, अपने लेक्चर को शुरू करते हैं। देखो हमारा जो आज का लेक्चर होगा उसमें हम देखो क्या क्या पॉइंट कवर करेंगे। Will talk about plant breeding techniques, है ना, प्लांट ब्रीडिंग कैसे किया जाता है, इंडियन हाइब्रिड क्रॉप्स कौन से है, टिश्यू कल्चर एग्जैक्टली क्या होता है, सिंगल सेल प्रोटीन्स क्या है, बायोफोर्टिफिकेशन ये प्रोसेस क्या होती है, है ना। तो ये सारा जो पार्ट है it is associated with botany, botany related part भैया अपना। और नेक्स्ट पार्ट जो है that is animal husbandry, ये भी हम आज के लेक्चर में कवर कर ही लेंगे, इसको क्यों छोड़ दे बेचारे को इतना सा टॉपिक। हाँ अब आप बोलोगे ma'am microbes in human welfare का क्या हुआ, तो भैया वो वाला टॉपिक अपन नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, क्योंकि माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर ये वाला जो पॉइंट है ना, it is completely different point, है ना। ENHANCEMENT OF FOOD PRODUCTION ये थोड़ा सा अलग है, मतलब दोनों पॉइंट जो है it they are not actually related with each other, थोड़ा सा डिस्टेंट रिलेशन हो सकता है बट एग्जैक्ट एक दूसरे को अफेक्ट नहीं कर रहे। तो और थोड़ा सा बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता अगर एक साथ ही इस पॉइंट को अपन कवर करते हैं, तो हम क्या करेंगे, माइक्रोब्स एंड ह्यूमन वेलफेयर को अलग से पढ़ेंगे। एंड, uh, ये जो है अपना ENHANCEMENT OF FOOD PRODUCTION जो इनिशियल पार्ट है, कहाँ तक, सबसे लास्ट वाला अपना टॉपिक जाएगा मेरे ख्याल से लैक कल्चर तक, तो लैक कल्चर तक हम आज देखते हैं, उसके बाद में माइक्रोब्स वाला जो पार्ट है वो नेक्स्ट लेक्चर में देख लेंगे। और हाँ, जो लोग भाई सी अपने नीट की प्रिपरेशन अगर तुम करना चाह रहे हो तो you should know ENHANCEMENT OF FOOD PRODUCTION it has been removed from this syllabus of NEET, तो उसको आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं है, फालतू में टाइम ज़ाया मत करो, है ना। चलो सीईटी में लेसन है, बोर्ड में लेसन है, नीट में नहीं है, ठीक है। अब देखिए शुरू करते हैं भैया हमारे लेसन के इंट्रोडक्शन से। तो देखो यार, देखो कहानी कुछ इस तरीके से है कि आपको तो मालूम है पॉपुलेशन भैया बढ़ते ही जा रहा है, मतलब कोई कंट्रोल ही नहीं पॉपुलेशन के ऊपर। हम हमारी गवर्नमेंट स्कीम लाते जा रही है भाई, हम दो हमारे दो, ये वो न जाने क्या क्या। चाइना को तो आपको मालूम है कितने बड़े ट्रैजिक मेजर्स लेने पड़े, है ना, बट पॉपुलेशन कंट्रोल में आ ही नहीं रहा, हर साल बढ़ते जा रहा है, हर, हर साल बढ़े जा रहा है। बट पॉपुलेशन बढ़ना ये उतनी दिक्कत नहीं है। दिक्कत पता है क्यों हो रही है? दिक्कत इसलिए हो रही है क्योंकि हमारे रिसोर्सेस लिमिटेड है, वो नहीं बढ़ रहे भाई। अगर पॉपुलेशन के साथ ज़मीन बढ़ जाती किसको प्रॉब्लम होता? किसी को प्रॉब्लम नहीं होता, सब प्रोपोर्शनल में बढ़ते जाता है ना। बट वैसा हो नहीं रहा ना, रियलिटी चेक होना चाहिए ना भाई हमको। तो वो देखो है ऐसा, ज़मीन लिमिटेड है, पॉपुलेशन भाई बढ़ते जा रही है, है ना। अब भैया इतने बढ़ते पॉपुलेशन के लिए खाना लाए कहाँ से? कौन लेके आएगा खाना? किधर से लाओगे? आसमान से तो टपकेगा नहीं, हमको ही बनाना पड़ेगा, है ना। लिमिटेड ज़मीन में इतने सारे लोगों को खाना कैसे दे, है ना। इट इज़ लाइक कि आपके घर में खाना बनाया तुमने, है तुमने बनाया, मम्मी ने बनाया, किसी ने तो बनाया। अब है ऐसे कि अपने घर में सपोज करो पांच लोग हैं, मम्मी ने दस रोटी बना दी, हर एक मतलब हर एक इंसान दो दो रोटी खा पाएगा, ऐसे आपने खाना बना दिया। और भाई पता नहीं क्या मतलब कौन सी कैलेमिटी आ गई, पता नहीं क्या हुआ, कौन सा संकट आया, आपके घरों में सौ आपके घर में सौ लोग आ गए भैया, बस उसी तुरंत उसी मोमेंट में जैसे खाना बन गया सौ लोग आ गए, बोले हम भूखे हैं भाई हमको कुछ दे दो। अब दस रोटी तुम सौ लोगों में बांटोगे, इत्तू इत्तू सा निवाला जाएगा सौ लो, सौ लोगों में, दिक्कत है भैया, सारे के सारे सौ लोग भूखे रहेंगे, है ना। या तो फिर क्या किया जा सकता है, कोई मतलब होगा थोड़ा सा दिमाग वाला तो वो शायद मतलब उसने शायद बोला होगा कि एक काम करो, दस लोगों को रोटी दे दो, पांच नहीं दस में एक एक रोटी तुम बांट दो, एटलीस्ट दस लोगों के पेट में कुछ तो जाएगा, है ना। ऐसे ये ज़्यादा होशियार बंदे का कहना। तो ठीक है दस लोगों के पेट में कुछ चले गया, बट नब्बे लोग बाकी, और ये जो दस लोग हैं जिन जितना खाना चाहिए था उससे भी आधा आधा खा लिया तो सारे ही भूखे, ये थोड़े से कम भूखे बाकी ज़्यादा भूखे, बट मिला तो नहीं ना भाई खाना सबको। तो दिक्कत ऐसी ही है हमारे वर्ल्ड में, क्या हो रहा है, पॉपुलेशन बढ़ते जा रही, हमारी क्रॉप या फिर एग्रीकल्चरल लैंड जो है वो जितनी की उतनी वो तो नहीं बढ़ रही है ना। और बाकी प्रॉब्लम्स तो अलग ही है, हम डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, हमारी ज़मीन की फर्टिलिटी मतलब कम होते जा रही वगैरह, बहुत सारी प्रॉब्लम है भाई हमारे यहाँ के। तो हमने सोचा कि आ, कुछ तो ऐसी टेक्निक हमने डिराइव करनी चाहिए, हमने ढूंढ के निकालनी चाहिए, सो that जितने अवेलेबल रिसोर्सेज है, जितनी अवेलेबल लैंड है, उस लैंड को हम क्या कर सके, यूज़ कर सके फॉर बेटर यील्ड।
जितने प्लांट है उतने ही, मतलब जितने पहले लगाते थे शायद अभी भी उतने ही प्लांट लगाएंगे, बट हमको क्या चाहिए, पहले जितना हमको प्रोडक्शन मिलता था, फॉर एग्जांपल अपन इमेजिन करते हैं कि एक पर्टिकुलर लैंड से हमको सपोज एक टन प्रोडक्शन मिल रहा था राइस का, तो मैं चाहूँगी कि भैया मैं प्लांट की वैरायटी कुछ इस तरीके से बढ़ाऊँ कि मुझे उस लैंड से व-, एक टन नहीं, मुझे पाँच टन राइस मिल जाए, है ना। तो मैं क्या बढ़ाना चाह रही हूँ, यील्ड बढ़ाना चाह रही हूँ। तो basically enhancement of food production में हम यही करना चाहते हैं कि भैया जो फूड है, ह्यूमन का फूड जो है, it is plant based as well as animal based, दोनों टाइप के डाइट हम रखते हैं ना। तो चाहे प्लांट बेस्ड डाइट की बात करें या फिर एनिमल बेस्ड डाइट की बात करें, दोनों ही फूड मटेरियल में क्या हो सके, इम्प्रूवमेंट हो सके, है ना। तो यही हमारा आज के लेसन का टारगेट है, वही हमको पढ़ना है। तो देखो, आ, ऐसा ही, ऐसी ही चीज़ दिमाग में रख के, आ, there was a scientist, a Nobel laureate to be honest, uh, जिनका नाम है Norman Borlaug. He is consider as, considered as the father of green revolution, है ना। तो ये फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन, पहले तो समझते हैं भाई ये ग्रीन रेवोल्यूशन क्या होता है, है ना। तो ग्रीन रेवोल्यूशन में बेसिकली क्या हुआ कि इट रेफ, अरे लिख देते लिख देते रुको, green revolution it refers to the, uh, large phenomena बोल सकते हैं, या फिर एक ऐसा रेवोल्यूशन, हाँ, ऐसे बोलते हैं, large scale phenomena that occurred. कब हुई भैया ये phenomenon? In twentieth century, which lead, which led to better and improved crop yield by using hybrid varieties of plant and other biotechnological aids, है ना। जो प्लांट प्रोडक्शन जो है, जो अचानक से मतलब जिसमें क्या हो गया, बढ़ोतरी आ गई, सर्ज आ गया, है ना, उस पूरे फिनोमेनन को ही हम क्या बोलते हैं, ग्रीन रेवोल्यूशन बोलते हैं, है ना। तो जो ग्रीन रेवोल्यूशन जो है, है ना, इसके फादर जो है, जो माने जाते हैं, उनका नाम है नॉर्मन बोरलॉग।
Norman Borlaug is considered as father of green revolution all over the all over the world, है ना। और इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो हमारे साइंटिस्ट जिनका नाम है M S Swaminathan, he is considered as father of green revolution in India, है ना। ये कौन है भैया? Norman Borlaug, he is considered as father of green revolution, है ना। इतना ही पूछा तो आपको नॉर्मन बोरलॉग का ही नाम बताना है, बट स्पेसिफिकली आपको अगर ये सवाल पूछा गया है कि father of green revolution in India, है ना, इंडिया की अगर बात की जाए तो भैया वहाँ पर किसका नाम आना चाहिए? वहाँ पर एम एस स्वामीनाथन का ही नाम आपने लेना है, है ना। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो इंट्रोडक्शन तो हो गया हमारा, हमने ये समझा कि हमको भैया प्लांट जो है, प्लांट चाहे एनिमल, पहले अपन botany का पार्ट कवर करते हैं प्लांट से रिलेटेड, फिर बाद में एनिमल का प्लांट पार्ट कवर करेंगे, है ना। तो देखो ऐसा है कि हमको क्या करना है, इम्प्रूव्ड प्लांट्स बनाने हैं, है ना। तो हमने क्या की, एक टेक्निक ढूंढ के निकाली जिसको हम बोलते हैं प्लांट ब्रीडिंग। अब प्लांट ब्रीडिंग को बिल्कुल सिंपल वे में अगर मैं बताने जाऊँ तो ब्रीडिंग आप समझते हो, ब्रीडिंग मतलब क्या करना, प्लांट में दो डिफरेंट प्लांट के बीच में आर्टिफिशियली रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन करवाना, है ना। तो प्लांट ब्रीडिंग जो है, plant breeding refers to the technique of artificial hybridization between two different plants for better yield, है ना। जो हमारी जो न्यू प्लांट बने, प्लांट वैरायटी बनेगी, किस लिए कर रहे हैं हम, to get better yield, to get better resistance and to get better qualities, correct है। हमने क्या किया, प्लांट ब्रीडिंग की ऐसी टेक्निक है, या सॉरी प्लांट ब्रीडिंग की ऐसी टेक्निक है जिसमें हमने दो डिफरेंट प्लांट के बीच में ब्रीडिंग करवाई, आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन करवाया, सो दैट हमारे पास में जो अभी ती एक न्यू वैरायटी जो बनेगी उसके पास क्या हो, बेटर यील्ड हो, बेटर रेजिस्टेंस हो और ऐसी ही बेटर इम्प्रूव्ड शायद उसमें फूड क्वालिटी वगैरह वगैरह। तो ऐसी अच्छी क्वालिटीज़ में लाने के लिए हमने क्या करा, दो प्लांट्स के बीच में ब्रीडिंग करवा दी। मैं एग्जाम्पल के साथ तुमको बताती हूँ, देखो इमेजिन करो, इमेजिन, इमेजिन आम पसंद है तुमको? यार मेरे को पसंद है, मैं अपने अपने हिसाब से एग्जाम्पल लेते हूँ, तुम तुम्हारे हिसाब से कोई भी ले लो। अब देखो ऐसा है कि आ, अपने पास भाई दो प्लांट है, हैं? कौन, किसके? आम के। मेरे पास है सपोज, तुम सोचो, मैं मेरे कहानी ऐसी है कि मेरे पास दो प्लांट है आम के। अब एक जो प्लांट है, एक आम का पहला वाला जो प्लांट है, इसके ऊपर भाई भरपूर आम के फ्रूट आता है, बहुत ज़्यादा आम आते हैं, है ना, बहुत ही ज़्यादा। बट दिक्कत ऐसी ये इसके जो आम होते हैं ना बड़े खट्टे होते हैं यार। एक हाथ थोड़ा सा खट्टा आम खा लिए तो कुछ नहीं लगता, बार बार वही वही वही, वो अच्छा नहीं लग रहा, दिमाग खराब हो गया मेरा। मैं सोच रही हूँ इतने सारे आमों का मैं करूँ क्या, सारे के सारे खट्टे निकल रहे हैं, है ना। मेरे पास दूसरा एक प्लांट है, ये मुझे बड़ा पसंद आ रहा है, बट मुझे इसके ऊपर नाराज़ी भी है। पता है क्यों? क्योंकि दूसरा जो आम का पेड़ है, इसके आम भाई इतने मतलब टेस्ट मैं तुमको क्या ही बताऊँ, बट एकदम स्वीट है ना। बट इसकी दिक्कत ऐसी कि इसके ऊपर बहुत ही कम अमाउंट में मतलब फ्रूट आ रहा है, आम लग ही नहीं रहा ज़्यादा, एकदम गिने चुने, मेरे को कहाँ कहाँ ढूंढना पड़ता है, आम दिखते भी नहीं है ढंग से। एक इधर है कि इतने पूरे तुम पेड़ देखो, पत्ते का आम आम ही आम नजर आ रहा है, दूसरा बेचारा इतने पत्ते पत्ते में तुमको ढूंढना पड़ रहा है, है ना। मैं क्या चाह रही हूँ, मैंने सपना देखा भाई काश ऐसे हो जाता कि मेरे पास ऐसा आम का पेड़ होता कि भाई जिसमें इसकी मिठास ये दूसरे वाले पेड़ की और पहले वाले का आम का नंबर, ऐसा मेरे को अगर प्लांट मिल जाए, आहा हा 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 क्या मज़ा आ जाए, है ना। ऐसा मैंने सोचा अपने दिमाग में, है ना। बट मैं, हम डिल्यूजनल नहीं हुए भैया, हमने ये जो आइडिया है उसको क्या करा, एक्चुअल रियलिटी में लाया। कैसे करा? पहला वाला प्लांट जिसमें क्वांटिटी बहुत थी, दूसरा वाला प्लांट जिसमें क्वालिटी अच्छी थी, इन दोनों के बीच में क्रॉस फर्टिलाइजेशन कराया, है ना, क्रॉस पॉलिनेशन करवाया, और इसकी जो प्रोजेनी बनी उसको फिर क्या किया हमने, ऑब्जर्व किया, है ना। अब ऐसा नहीं है कि पहली बार में हमारा एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो गया होगा, but there is a good chance कि हम ये जो प्रोजेनी बनेगी अभी, this progeny will have the characters of its parents. Character क्या था भाई पेरेंट का? बहुत सारे नंबर और अच्छी क्वालिटी, है ना। वही तो है प्लांट ब्रीडिंग। ये तो मैंने आम का एग्जाम्पल दे दिया, ऐसी हम बहुत सारी डिफरेंट वैरायटीज बना सकते हैं प्लांट की, है ना। और वो किस लिए? सो दैट हमारी ये जो न्यू ब्रीड बनेगी वो कैसी हो, उसमें क्वालिटी कैसी हो, इम्प्रूव्ड हो, है ना। तो बस वही अपना प्लांट ब्रीडिंग का मतलब, अ, एक ओवरऑल इन जनरल आइडिया है। अ, देखते हैं, देखो ये खैर तुम पढ़ के भी इसको समझ सकते हो, चाहो तो चलो अपन एक बार पढ़ के देख ही लेते हैं। क्या बताया प्लांट ब्रीडिंग क्या है? It is the improvement और purposeful manipulation in the heredity of crops and production of new superior variety of existing crop plant, है ना। मैंने जैसे बताया अपने पास दो टाइप के आम के पेड़ थे, है ना। एक में बहुत ज़्यादा आम आ रहे थे, दूसरे में भाई बहुत मीठे आम आ रहे थे। हमने क्या किया, दोनों को क्रॉस करवाया, जो उनका नेचुरल टाइप जो है प्लांट का उसको हमने क्या किया, मैनिपुलेट कर दिया, चेंज करवा दिया भैया, है ना। पर्पसफुल चेंज किया, किस कैसा, हमारे पसंद का, अच्छी क्वालिटी के लिए, अच्छी क्वांटिटी के लिए हमने ये क्या किया, न्यू ब्रीड ही तैयार कर दी प्लांट की, करेक्ट। वही तो है हमारा प्लांट ब्रीडिंग। चलो, it is a method of altering genetic pattern of plant to increase their value and utility for human welfare. हमारे फायदे के लिए हमने उनका जेनेटिक मेकअप ही चेंज कर दिया। पहले वाले का जेनेटिक मेकअप ऐसा था कि बहुत सारे नंबर ऑफ, अ, फ्रूट बट खट्टे वाले फ्रूट्स। दूसरे वाले का जेनेटिक मेकअप ऐसा था कम अमाउंट में फ्रूट बट अच्छी क्वालिटी के फ्रूट। हमने दोनों को कंबाइन करा है, तीसरा प्लांट अपने पास बना जिसमें बहुत सारे नंबर ऑफ फ्रूट भी है, क्वालिटी ऑफ फ्रूट भी अच्छी है। बन गया ना, जेनेटिक मटेरियल चेंज हो गया ना, है ना। चलो फिर उसके बाद में देखो क्या है, प्लांट ब्रीडिंग जो ये क्यों करते हैं हम, क्यों हमको इतनी ज़रूरत पड़ी है इतना तामझाम करने की। मैंने तो मेरा पर्पस बताया, मेरे को भैया बहुत सारे नंबर ऑफ फ्रूट भी चाहिए थे, मेरे को क्वालिटी भी अच्छी चाहिए थी। इनकी बात देखते हैं इनको क्या चाहिए, है ना। तो देखो जन, इनको मतलब जनरली बता रहे हैं कि प्लांट ब्रीडिंग की ये जो टेक्निक है ये एग्जैक्टली करी क्यों जाती है। तो it is done to increase crop yield, है ना, क्रॉप यील्ड बढ़ सके। वही जैसे मैंने बताया, शायद किसी पेड़ को दस आम आते होंगे, अभी क्या किया मैंने ये प्लांट ब्रीडिंग की वजह से अब उस एक पेड़ के ऊपर सौ सौ फ्रूट आने लग गए, है ना। तो उसकी यील्ड बढ़ाना, इम्प्रूव क्वालिटी, उसकी क्वालिटी अच्छी हो सके, टॉलरेंस इंक्रीज हो सके उसका। टॉलरेंस मतलब अब देखो आपको मालूम है भाई कि आम के जो पेड़ है ये जनरली कहाँ लगता है, ऐसी जगहों में जहाँ पे अच्छी खासी गर्मी है, है ना। तुम इसको ठंडे इलाके में लेके लगा दो, है ना, तुम इसको बर्फीले एरिया में लगा दो, भाई किधर के आम किधर का पेड़ टिकेगा ही नहीं वैसे। तो हर एक ऑर्गेनिज्म जो है उसका एक टॉलरेंस लेवल होता है, है ना। बट मैंने है मैंने ऐसा सोचा भाई मेरे को ठंडे इलाके में भी चाहिए यार आम, तो मैंने इस आम के पेड़ में ये टेम्परेचर टॉलरेंस डाल दिया, मतलब वो वाली जीन डाल दी इसके अंदर, इसको ऐसा मैंने मतलब बना दिया कि ये किसी भी टेम्परेचर में रह ले। तो मैंने इम्प्रूव करी ना उसकी क्वालिटी, रेजिस्टेंस इम्प्रूव कराया, है ना। जैसे एक एग्जांपल बता रही हूँ, है ना। चलो तो क्या है, प्लांट ब्रीडिंग इसलिए कर रहे हैं सो दैट क्रॉप की क्या हो सके, यील्ड बढ़ सके, क्वालिटी बढ़ सके, उसमें टॉलरेंस बढ़ सके, एनवायरमेंटल स्ट्रेस को टॉलरेट करने के लिए, है ना। Make plant resistant to pathogen and increase tolerance to insect pest. मतलब ये प्लांट के ऊपर वो इंसेक्ट वगैरह उसने भी अटैक नहीं करना चाहिए, इंसेक्ट पेस्ट के अगेंस्ट भी इसमें रेजिस्टेंस आना चाहिए। मतलब हमारी भाई डिमांड बहुत है, देखते हैं कितनी डिमांड अपन पूरी कर सके और सच में पॉस मतलब ये हमारे लिए पॉसिबल हुआ भी कि नहीं। तो ऑब्वियसली अगर हमको न्यू प्लांट की ब्रीड बनानी है, है ना, तो हमको प्लांट ब्रीडिंग की टेक्निक भी तो समझनी पड़ेगी, करेक्ट। तो अब ये प्लांट ब्रीडिंग की जो टेक्निक है इसको हम हाइब्रिडाइजेशन बोलते हैं, है ना। तो हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक जो है इसमें हम कौन सी कौन सी स्टेप्स फॉलो करते हैं, so these are different steps followed. सबसे पहले देखो क्या डिटेल समझाती हूँ, चिंता मत करो। पहले तो स्टेप्स देख लो कौन सी स्टेप्स है। पहली स्टेप आएगी कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी, क्या क्या होता है अपन समझेंगे। कलेक्शन किया डिफरेंट वैरायटीज ऑफ प्लांट का, फिर उसके बाद में उनका इवैल्यूएशन किया, है ना, सिलेक्शन कर लिया हमारे डिजायर्ड प्लांट का, फिर वही अपना क्रॉस पॉलिनेशन करवाया, हाइब्रिडाइजेशन करवाया, है ना। बाद में selection and testing of superior recombinant, और सबसे लास्ट वाली जो प्रोसेस है that is testing, release and commercialisation of new cultivars, sorry commercialisation हाँ ऑफ न्यू कल्टीवर्स, ठीक है। अब देखो एक एक समझाती हूँ, एक एक। हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक जो है इसकी पहली स्टेप मैंने तुमको क्या बताई, collection of variability. Collection of variability मतलब देखो मैं अगर तुमको आ, राइस प्लांट का एग्जाम्पल बताऊँ, है ना। तो भैया राइस प्लांट जो है all across the world, India की बात नहीं कर रही मैं, ऑल अक्रॉस दी वर्ल्ड अगर तुम बात करो तो आ, ये जो राइस प्लांट है इसकी आपको चार पाँच हजार वैरायटीज दिख जाएगी। देखो स्पीसीज तो एक ही है, ट्रिटिकम एस्टिवम, है ना, बट मैं बोल क्या रही हूँ भाई, चार से पाँच हजार डिफरेंट क्या बन रही है इसकी वैरायटीज है। बहुत ज़्यादा नहीं हो गई, ऐसे नहीं लग रहा तुमको? तो बेसिकली अब मुझे अगर जर्म प्लाज्म कलेक्शन करना है तो जर्म प्लाज्म कलेक्शन मतलब क्या कि ये एक जो स्पीसीज है, है ना, उसके जितने भी डिफरेंट वैरायटीज़ है उनका जेनेटिक मटेरियल मैं क्या करूँगी, कलेक्ट करूँगी। अब जेनेटिक मटेरियल कलेक्ट करना है मतलब ऐसे तो नहीं करेंगे ना हम कि वो प्लांट की एक सेल ली, उसको तोड़ फोड़ किया, उसके अंदर का न्यूक्लियस निकाला, न्यूक्लियस को भी तोड़ फोड़ किया, उसका डीएनए निकाला और कहीं तो भी ले जाके रख दिया। ऐसी फालतूगिरी अपन नहीं करते। बेसिकली क्या है, हमको भैया जिंदा प्लांट चाहिए, है ना। बेसिकली चलो मैं दूसरे तरीके से इसको समझा रही हूँ कि प्लांट में हम क्या करते हैं, उनके जितने भी डिफरेंट वैरायटीज़ हैं उनके जर्म प्लाज्म को कलेक्ट करते हैं, जेनेटिक मटेरियल को कलेक्ट करते हैं। अब कैसे, देखो जर्म प्लाज्म कलेक्शन क्या है, entire collection having all the diverse allele for all genes in a given crop. ठीक है, ये तो डेफिनेशन हो गई। अब जर्म प्लाज्म कलेक्शन में मैंने क्या किया, शायद मैंने हर एक वैरायटी जो है उसके सीड को अपने पास कलेक्ट करके रख दिया, ऐसा पॉसिबल है। या फिर हर एक प्लांट की जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स थी उनको प्रिजर्व करके रख दिया, है ना, तो जर्म प्लाज्म कलेक्शन हो गया। तो या फिर जो प्लांट है अपना नेचुरली ग्रो कर रहा है, कुछ नहीं किया मैंने, उसको रहने दिया जंगल में, जब मुझे ज़रूरत पड़ेगी तब फिर मैं उस प्लांट की क्या कर लूँगी, टिश्यू अपने पास लेके आऊँगी और उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करूँगी, करेक्ट। तो ये हम कर क्या रहे हैं भैया, germ plasm collection. Different varieties के जो प्लांट है उनका हमने जेनेटिक मटेरियल कलेक्ट किया, either in the form of seed और in the form of their tissue, है ना। अब ये जो जर्म प्लाज्म का कंजर्वेशन है, देखो कलेक्शन नहीं बोल रहे, कंजर्व करना मतलब उसको बचा के रखना। कलेक्ट, ये जर्म प्लाज्म कंजर्वेशन जो है ये दो तरीके से हो सकता है। कैसे, एक है भैया हमारा इन सिटू, दूसरा है एक्स सिटू। देखो इन सिटू कंजर्वेशन मतलब ऐसा कंजर्वेशन जो कहाँ किया जाता है, इन देयर नेचुरल हैबिटेट। मतलब इमेजिन करो कि अपने पास, अपने सॉरी अपने पास कुछ प्लांट की वैरायटीज है, बहुत सारी वैरायटीज है। अब इन ये प्लांट की वैरायटीज जो है भैया ये जंगलों में हमको बहुत दिखी, है ना। तो मैंने क्या सोचा, जंगल में तो प्लांट बढ़ ही रहा है, इसको कौन मतलब तकलीफ देने वाला है यहाँ पे, इसको रहने देते हैं यहीं पे, है ना। तो उनके नेचुरल हैबिटेट में ही आपने प्लांट को रहने दिया। जब आपको ज़रूरत पड़ी तब जाके फिर आपने क्या किया, वो प्लांट के जो फ्रूट थे उसमें से सीड निकाल लिए और उसको कलेक्ट किया जब ज़रूरत थी तब।
उसको तब तक तुम क्या कर रहे हो, उसके नेचुरल हैबिटेट में ही रख रहे हो। मतलब that type of conservation is yes natural habitat में उसका कंजर्वेशन मतलब ही in situ conservation. Ex situ क्या हो जाएगा, conservation of plant outside of their natural habitat. अब outside of their natural habitat मतलब जो प्लांट बेचारा इमेजिन करो जंगलों में ग्रो कर रहा था, है ना, उस प्लांट को, और वो नॉर्मली जंगल में ही ग्रो करता है, उस प्लांट के सीड को तुमने क्या किया, तुमने अपने घर में लगा दिया। तुम्हारा घर मतलब कोई जंगल है क्या? नहीं है ना, वो तो रेसिडेंशियल प्लेस है भाई, करेक्ट। वहाँ लगा दिया मतलब क्या हो गया, एक्स सिटू कंजर्वेशन। बट खैर हमारे घर में प्लांट को लगाना ये थोड़ा सा मतलब उसको एक्स सिटू कंजर्वेशन वैसे बोला जा सकता है, बट यहाँ हम अपनी आ, थोड़े सब्जेक्ट की रिस्पेक्ट करते हुए अपन थोड़े से दूसरे एग्जाम्पल लेते हैं कि जैसे आपने प्लांट को क्या किया, बॉटनिकल गार्डन में लगा दिया, that is ex situ conservation, है ना। तो <clears throat> या फिर कहीं गार्डन में लगा दिया, खैर गार्डन तो हमारे घर में भी होता है तो ठीक है कोई बात नहीं, गार्डन में लगा दिया नॉर्मल किसी बॉटनिकल गार्डन्स तो खैर अपन ने बात ही कर ली है ना। सीड बैंक जहाँ पे आप सीड कलेक्ट करके रख सकते हो, तो अब सीड बैंक जो है एक ऐसी बिल्डिंग जिसमें आप क्या कर रहे हो, डिफरेंट वैरायटीज जो है प्लांट की उसके सीड को कलेक्ट करके रख रहे हो, प्रिजर्व करके रख रहे हो, है ना। तो ऐसा जो कंजर्वेशन है जिसको हम क्या बोलेंगे, outside of natural habitat. Plant के नेचुरल हैबिटेट के बाहर जो आपने कंजर्वेशन किया प्लांट का, उसको आपने एक्स सिटू कंजर्वेशन बोल दिया, है ना। चलिए, तो हमने कलेक्शन तो कर लिया भैया प्लांट के डिफरेंट वैरायटीज का। फिर उसके बाद में जो हमारे सेकंड स्टेप है दैट इज इवैल्यूएशन, है ना। क्या कर रहा है, evaluation and selection of plant. अब देखो मेरे को इमेजिन, इमेजिन ना, मेरे पास सौ वेराइटीज है सपोज आम के पेड़ों की, ठीक है। अब इन सौ में से मुझे, मेरा टारगेट तो सेट है, मैंने तुमको ऑलरेडी बताया, मुझे नंबर ऑफ फ्रूट भी ज़्यादा चाहिए और स्वीट भी चाहिए। तो मैंने करा क्या, पहले तो मैंने जितनी वैरायटीज मेरे को मिल रही थी सारी की सारी वैरायटीज अपने पास ला ली, है ना। और फिर उनमें से मेरे पसंद की जो क्वालिटी दिखा रहा है प्लांट, उस हम, मेरे पसंद के प्लांट को मैंने सिलेक्ट करवाया। मतलब कौन सा एक प्लांट मैंने ऐसा चूज करा जो क्या कर रहा था, बहुत ज़्यादा नंबर में प्लांट, सॉरी, फ्रूट क्या कर रहा था, प्रोड्यूस कर रहा था। दूसरा प्लांट मैंने ऐसे चूज किया जिसमें क्या थी, स्वीटनेस बहुत ज़्यादा भरी थी। अब देखो हंड्रेड प्लांट्स है, ऑब्वियसली हंड्रेड प्लांट्स की हर, हर किसी की अपनी अलग प्रॉपर्टी होगी, है ना। बट मैंने मतलब फ्रूट के साइज के ऊपर बात नहीं करी मैंने, है ना, या फिर फ्रूट में कितना पल्प है उसके ऊपर मैंने बात नहीं की। मेरी क्वालिटीज जो है मेरे दिमाग में सेट थी, मुझे चाहिए था नंबर ज़्यादा चाहिए और स्वीट ज़्यादा होना चाहिए, ये मेरी क्वालिटी सिलेक्टेड थी, करेक्ट। मतलब ये अपनी डिसाइडेड क्वालिटीज थी।
तो सौ पेड़ों में से मैं ऐसे ही पेड़ों को चूज करूंगी जो मेरी सोची हुई क्वालिटीज पे खरे उतर रहे हैं, करेक्ट। तो हमारी सेकंड स्टेप जो है दैट इज इवैल्यूएशन। हमने, हम इवैल्यूएट करेंगे और बाद में क्या करेंगे, उन प्लांट का सिलेक्शन करेंगे। तो ऐसे जो प्लांट जो हम सिलेक्ट करते हैं उनको हम बोलते हैं generally superior quality of plant. Superior मतलब ये अच्छी क्वालिटी दिखा रहे हैं भैया, हमारे पसंद की क्वालिटी दिखा रहे हैं, है ना। तो देखो क्या है, selection of healthy vigorous plant with desirable trait is done. Obviously desirable trait जो है उसको ही सिलेक्ट करेंगे अपन। Parents are self for three to four generation to get a pure breed. This is another important thing. मतलब इट इज लाइक दिस कि मैंने प्लांट वन को सिलेक्ट किया और प्लांट टू को भी सिलेक्ट किया। प्लांट टू क्या कर रहा है, इसमें नंबर ऑफ फ्रूट्स जो है ये बहुत ज़्यादा आ रहा है, है ना। और प्लांट टू में क्या है, स्वीटनेस जो है ये बहुत ज़्यादा है। ये दोनों ही क्वालिटीज़ हमको पता है, बट इनकी ये जो क्वालिटीज़ है जब गैमेट फॉर्म हो जाएंगे इनसे तो ये क्वालिटीज़ कहीं भटक ना जाए, <laughs> मतलब ऐसे गायब ना हो जाए, इसलिए हम क्या करते हैं ना कि ये जो प्लांट्स है दोनों को कम से कम, कम से कम हम बोल रहे हैं थ्री टू फोर जनरेशन के लिए क्या कराएंगे, इनको सेल्फ पॉलिनेट करवाएंगे, इनके बीच में सेल्फ पॉलिनेशन ही करेंगे। तो उसके वजह से ये जो प्लांट है ये क्या बनता है पता है, इट विल बिकम होमोजाइगस, है ना। होमोजाइगस मतलब अपन अगर इमेजिन करते हैं this N represents the number, capital N represents the dominant trait, small N represents the recessive trait. अगर स्मॉल एन किसी ऐसा वाला जीन किसी के पास है तो वो कम नंबर ऑफ फ्रूट बनाएगा। मैं हाइपोथेटिकल बना बता रही हूँ ये एग्जाम्पल, है ना। कैपिटल एन है तो वो प्लांट क्या कर रहा करता होगा, ज़्यादा नंबर ऑफ फ्रूट्स बनाता होगा। मैं क्या चाहूँगी कि भैया मुझे जो प्लांट चाहिए वो कैसा होना चाहिए, it should have this homozygous trait, है ना, जहां पे दोनों के दोनों जीन्स कैसे हो, डोमिनेंट वाले ही जीन हो, ज्यादा से ज्यादा नंबर ऑफ फ्रूट बनाने वाले ही जीन हो, है ना। तो खैर ऐसा होमोजाइगस ट्रेट बनाने वाला प्लांट अगर आपको चाहिए होगा तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा, तीन से चार जनरेशन तक उसको सेल्फ पॉलिनेट कराना पड़ेगा। उसी से हमें क्या मिल जाएगी, ये हाइब्रिड नहीं मिल रहा है, ये, ये क्या मिल रहा है हमको, प्योर ब्रीड मिल रहा है। हाइब्रिड कंडीशन मतलब ये ऐसी कंडीशन जहाँ पे एक डोमिनेंट एलील है, जहाँ एक रेसेसिव एलील है, उसको हाइब्रिड बोला जाता है। हम चूज किसको कर रहे हैं, हम प्योर ब्रीड को चूज कर रहे हैं ना। प्योर ब्रीड मतलब ही कौन सी ब्रीड बेटा, प्योर ब्रीड मतलब ही होमोजाइगस ब्रीड, है ना। तो ये हमने किया, होमोजाइगोसिटी बढ़ा दी भैया, ठीक है। फिर उसके बाद में तीसरी जो अपनी process that is actual hybridization. अब इमेजिन करो कि हमारे पास क्या है, प्लांट वन और प्लांट टू है, है ना। प्लांट वन नंबर ऑफ फ्रूट्स बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा था। प्लांट टू जो है ये क्या कर रहा है, स्वीट वाले फ्रूट प्रोड्यूस कर रहा है, है ना। अब ये दोनों के दोनों प्लांट जो है ये क्या करेंगे, ये अपने गैमेट्स बनाएंगे, है ना। इमेजिन करते हैं इन दोनों ने अपने गैमेट्स बनाए, तो भैया दोनों के गैमेट्स देखो कैसे बनेंगे। These are the type of gametes produced by first plant, दूसरे वाले ने भी ऐसे ही गैमेट्स बनाए, करेक्ट। अब इन दोनों को क्रॉस जब करोगे तुम तो एफ वन हाइब्रिड जो है, एफ वन हाइब्रिड में ये कुछ इस तरीके के तुमको गैमेट्स मिलेंगे ऑब्वियसली। तो दोनों ही गेमेट, सॉरी, दोनों ही अलील्स जो है ये कैसे, both of them are dominant alleles. मतलब ये जो अपना हाइब्रिड बनेगा इसके पास भाई नंबर भी ज़्यादा होगा फ्रूट का और फ्रूट की स्वीटनेस भी होगी। वही है ना आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन, है ना। हमने ज़बरदस्ती आर्ट क्या कराया, प्लांट के बीच में पॉलिनेशन करवाया, करेक्ट। नेचुरली तो कब होता हमको नहीं मालूम, बट मैंने वही किया ना, उधर उधर से पूरे प्लांट जमा करे, फिर उनका सिलेक्शन किया, फिर उनको सेल्फ पॉलिनेट करवाया और बाद में अब उनको क्रॉस पॉलिनेट भी करवा रही हूँ, मैं ज़बरदस्ती कर रही हूँ ना, तो वही है, that is artificial hybridization, correct. तो देखो क्या है, transfer of pollen grain are artificially dusted on emasculated flower. अब ये मैंने तुमको ऊपर ऊपर प्रोसेस तो बता दी, एक्चुअल प्रोसेस कैसे की जाती है देखो। इमेजिन करो ये अपना flower, this is our flower one, और इधर बनाते हैं फ्लावर टू, ठीक। दोनों फ्लावर जो है भाई, दोनों फ्लावर कैसे है, बाइसेक्सुअल टाइप के फ्लावर्स है, मतलब मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर दोनों के ही पास है, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो, अब इमेजिन करो ये है सपोज अपना प्लांट वन और ये है प्लांट टू, ठीक है, यहाँ तक ठीक है। अब मुझे इमेजिन करो मुझे क्या करना है, ये पहला अपना जो प्लांट वन है उसके पोलन ग्रेन प्लांट टू के ऊपर क्या करना है, ट्रांसफर करना है, ठीक है, ये मैंने दिमाग लगाया। बट ऐसा भी हो सकता है ना, दिस इज पॉसिबल कि नेचुरली, नेचुरली ये जो अपना, अ, एंथर है इधर से पोलन ग्रेन निकल के उसकी ही स्टिग्मा पे लग जाए, ऐसे भी पॉसिबल हो सकता है, करेक्ट है। मुझे वो चांस नहीं लेना, मैं नहीं चाहती कि अपना प्लांट टू अपने साथ ही सेल्फ पॉलिनेशन करे। मैं चाहूँगी कि मेरे चू-, पसंद के, मैंने जो चूज़ किया वही पोलन ग्रेन हमारे दूसरे प्लांट के पास ट्रांसफ़र हो, क्योंकि हमको क्या करना है, आर्टिफिशियल पॉलिनेशन करवाना है ना, आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन करवाना है। तो मैंने देखो क्या किया, ये जब प्लांट अपना इमेच्योर था, जब इसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी इमेच्योर थे, उसी टाइम ये जो अपना प्लांट टू है उसका भाई मैंने ये स्टेमन ही कट कर दिया, सैड स्टोरी है ना। तो अब ये प्लांट कैसे बन गया, सेकंड वाला प्लांट ये फीमेल प्लांट बन गया, प्लांट या फिर फीमेल फ्लावर बन गया। क्यों? क्योंकि उसका क्या किया मैंने, स्टेमन को कट कर दिया, है ना। तो ये जो प्रोसेस है cutting of stamen while they are immature from a bisexual flower, जो बाइसेक्सुअल फ्लावर है उसका आपने स्टेमन कट कर दिया, तो इसी प्रोसेस को आप क्या नाम देते हो, it is known as emasculation, है ना, जो अपनी प्रोसेस में लिखा था। कट कर दिया भाई तुमने स्टेमन को। अब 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 सुनो, यहीं तक प्रोसेस नहीं खत्म हो रही, ये इमेच्योर ही है अपनी कार्पल भी, तो इसके ऊपर तुमने क्या किया, कुछ टाइम के लिए इसको ऐसी कवर करके रख दिया। तुमने बोला यार इसके ऊपर ये वाला पोलन ग्रेन तो क्या और भी कोई भी दूसरा पोलन ग्रेन इसके ऊपर आके बैठना नहीं चाहिए। जब इधर के पोलन ग्रेन मैच्योर होंगे, इसकी स्टिग्मा मैच्योर होगी, तभी जाके हमारे पसंद का पोलन ग्रेन, इसका पोलन ग्रेन यहाँ पे बैठना चाहिए, ठीक है। हम अपनी मनमानी लगा रहे हैं, तो इसको पूरा अपन ने पैक करके रख दिया, ठीक है। फिर जब ये मैच्योर हो गई तो बस थोड़ी टाइम के लिए मैंने क्या किया, इसका वो बैग हटा दिया, है ना, और हमारे पसंद के जो पोलन ग्रेन है वो अपने फोरसेप के यूज से इधर में इसके पोलन ग्रेन्स जो निकले, इन पोलन ग्रेन्स को भाई ट्रांसफ़र कर दिया यहाँ पर, और फिर उसको फिर से चढ़ा दिया कवर। इसको बोलेगा हाँ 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 बस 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 हो गया, ज़्यादा अपने आप को एक्सपोज मत कर भाई। अब क्या है, वो पोलन ग्रेन जर्मिनेट होंगे, पोलन ट्यूब फॉर्म होंगी, वो पोलन ग्रेन जाएँगे अंदर, फॉर फर्टिलाइजेशन हो गया वगैरह वगैरह वगैरह, फिर बाकी प्रोसेस आपको पता है। तो यही प्रोसेस है आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन की, है ना। पहले हमने क्या किया, इमैस्कुलेशन, फिर बैगिंग, फिर transfer of pollen grain, again bagging, correct. चलो तो ऐसी ही प्रोसेस हम करते हैं ड्यूरिंग आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन। फिर देखो क्या है, seed formed as a result of such fertilization is termed as hybrid generation, है ना। अब जो फ्रूट्स, सॉरी, अब जो सीड्स बने उनको हम हाइब्रिड बोलेंगे। F one hybrid progeny is selected and evaluated for desired result. अब ये जो हमारे पास में, आ, ये जो हाइब्रिड्स बने हैं, है ना, ये वाला हाइब्रिड, अब इसको हम लगा के देखेंगे ना ज़मीन में, सच में ये जो हमने हाइब्रिड बनाया, ये इतना जो एक्सपेरिमेंटेशन किया, सक्सेसफुल हुआ कि नहीं, वो तो मेरे को टेस्ट करके देखना पड़ेगा ना। तो मैंने लगा के देखा भैया ये वाले हाइब्रिड को, इसके सीड को मैंने लगा के देखा, इस प्लांट को ग्रो करके देखा, ठीक है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट अपनी जो process, that is selection and testing. Let us imagine वो जो अपन ने हाइब्रिड बनाए थे, मैंने दस हाइब्रिड जो है, ये दस हाइब्रिड प्लांट्स लगा दिए। अब इन दस हाइब्रिड प्लांट में से लेट अस इमेजिन दो प्लांट ऐसे थे जो बिल्कुल अपने पसंद के थे, है ना, इन्होंने बिल्कुल दिल खुश कर दिया। और बाकी बचे हुए जो एट प्लांट है, इन दस में से बाकी आठ प्लांट जो है, अरे भैया वो क्या हुआ, <laughs> अपना बोर्ड देखो काम नहीं कर रहा। <laughs> ठीक है ठीक है, इनको ये नाराज हो, अरे रे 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 ये नाराज हो रहे हैं देखो। ठीक है, तो ये बचे हुए जो आठ प्लांट्स हैं, ये मतलब इन्होंने थोड़ा सा नाखुश कर दिया हमको, है ना, अपन थोड़े से ऐसे सैड हो गए कि अपना प्लांट अच्छा नहीं बन, मतलब अपने आम जो उतने मीठे नहीं बन रहे वगैरह वगैरह, जैसे भी है हमारे पसंद के प्लांट नहीं बना पाया वो। दस में से एटलीस्ट दो तो बने हमारे पसंद के। तो वही तो है ना सिलेक्शन। अब मेरे को दस प्लांट मिले, उन दस प्लांट से मुझे बताओ ये आठ को मैं सिलेक्ट करूंगी क्या? नहीं करूंगी। मैं किसको सिलेक्ट करूंगी भाई? मैं इन दो प्लांट्स को सिलेक्ट करूंगी। ठीक है, तुम मेरे को सेल्फिश बोल दो चल जाएगा, बट हम देखो अपना टारगेट कुछ अलग है। ठीक है, अब देखो यार पर्सनल नहीं होना, अपन पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई के ऊपर फोकस करते हैं। तो ये जो दो प्लांट है जो स्वीट स्वीट है, है ना, जो बहुत ज़्यादा फ्रूट बना रहा है, उसको ही हम सिलेक्ट करेंगे। इनके लिए सॉरी ज़रूर फील करेंगे, बट अपन कुछ नहीं कर सकते, है ना, इनको सिलेक्ट नहीं किया जाएगा, ये अपने कॉम्पिटिशन से बाहर निकल लेंगे। Correct, these two are in the competition, तो इनका सिलेक्शन हो गया, है ना। कॉम्पिटिशन नहीं, कॉम्पिटिशन ये फेस कर लिया, अब इनका सिलेक्शन भी हो चुका है। अब देखो इसके बाद क्या है, selected F one hybrid with superior character are select. ठीक है ठीक है, hybrid are self for few generation to make them homozygous, है ना। अब ये जो अपने पास ये दो प्लांट जो है, अगेन इनके बीच में क्या किया जाता है, सेल्फिंग की जाती है, है ना। क्यों सेल्फिंग करेंगे भैया? क्योंकि हमें क्या मिल सके, प्योर ब्रीड मिल सके। प्योर ब्रीड मतलब ही होमोजाइगस प्लांट मिल सके, है ना, यही अपना टारगेट था। ठीक है, तो ये नेक्स्ट प्रोसेस हो गई हमारे प्लांट ब्रीडिंग की। और सबसे लास्ट में, सबसे लास्ट वाली जो टेक्निक है दैट इज कमर्शियलाइजेशन। अब कमर्शियलाइजेशन मतलब आप क्या करोगे, हमने आ, अपने सुपीरियर क्वालिटी रखने वाले प्लांट्स बनाए, ठीक है, सिलेक्शन करवाया उनको, सेल्फ पॉलिनेट वगैरह वगैरह, पूरी प्रोसेस तुमने देख ली। अब ये जो प्लांट है, पहले तो अपन इसको क्या करते हैं कि बिल्कुल लेबोरेटरी में किसी भी प्लांट को जो आइडियल कंडीशन है, पहले तो उसको आइडियल कंडीशन में ग्रो करेंगे, है ना, जितना पानी लग रहा है बिल्कुल टाइम टू टाइम तुम पानी दे रहे हो, टाइम टू टाइम इसको न्यूट्रिएंट्स दे रहे हो वगैरह वगैरह। पहले तुम पहले तुमने इसको लेबोरेटरी में टेस्ट किया, ठीक है, फिर उसके बाद में तुम्हारे पहचान का या फिर जिसके साथ तुमने शायद कॉन्ट्रैक्ट किया होगा, ऐसे फार्मर को फिर ये क्या किया, कुछ जनरेशन के बाद में तुमने बोला यार एक काम करो, तुम भी इस प्लांट को टेस्ट करके देखो, है ना। तो फार्मर भी क्या करेगा, एक्चुअल फार्म में, अब कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में नहीं, एक्चुअल फार्म में उस प्लांट को टेस्ट करके देखेगा और देखेगा भाई सच में ये आ, अपने पसंद का प्लांट ये बना, मतलब फ्रूट बना रहा है या नहीं बना रहा। उसने टेस्ट करके देखा, अगर सक्सेसफुल हो गया तो ठीक है, फिर तुम क्या करोगे उस प्लांट को पूरे इंडिया में, पूरे इंडिया में मतलब पूरी कंट्री में क्या कर दोगे, ओपन कर दोगे कि भैया आप ये प्लांट को लगा सकते हो, ये बिल्कुल अच्छे फ्रूट देता है, मतलब नंबर ऑफ फ्रूट्स भी ज़्यादा देता है और स्वीट फ्रूट भी प्रोड्यूस करता है, है ना। तो वो क्या हो गया, कमर्शियलाइजेशन हो गया, करेक्ट है। चलो तो देखो क्या है, देखो क्या हो रहा है इसमें, plant are tested for productivity and their character such as disease resistance, pest resistance. यहाँ पे इन्होंने अलग क्वालिटीज ली, मैंने तुमको अलग बताई थी, है ना। तो ऐसा कोई नहीं है, मैंने फ्रूट का नंबर और स्वीटनेस के लिए क्वालिटी बताई, इन्होंने कौन सी क्वालिटी कंसिडर की, disease resistance and pest resistance वगैरह, ठीक है। तो बेसिकली प्लांट को टेस्ट करवाया, है ना। Initially this plants are grown under controlled condition, मतलब पहले तो इनको क्या किया जाता है, लेबोरेटरी में डेवलप किया जाता है, ग्रो किया जाता है, बट बाद में the selected line are then grown for 3 generation at least in their natural field, है ना। इनको फिर क्या किया जाएगा, नेचुरल फील्ड में ग्रो किया जाएगा, फिर देखा जाएगा ये सच में अच्छे ग्रो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, डिजायर्ड रिजल्ट दिखा रहे हैं कि नहीं दिखा रहे, है ना। And then finally, finally variety is released as a new variety for use of the farmers. बाद में इनको फार्मर्स को दिया जाए, मतलब पहले ये सेकंड वाला जो है ये तो पहचान का फार्मर था, है ना। हमको अब लास्ट वाली स्टेप में क्या करें, पूरी कंट्री को दे देंगे, भैया करो तुम, लगाओ इसको भाई, बढ़िया तुमको आम मिलेंगे, है ना। चलो तो ये क्या है, these are different techniques that we use in our plant breeding, correct. देखो पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है as, uh, with respect to our board exam, है ना। बोर्ड एग्जाम में आपको, uh, जनरली क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्लांट, 3 मार्क के लिए आराम से सवाल आता है इसके ऊपर कि प्लांट ब्रीडिंग की ये जो टेक्निक है, uh, उसमें आप कौन सी कौन सी स्टेप्स फॉलो करते हो, है ना। तो ये जो हमने स्टेप्स देखी वही आपको वहाँ पे लिखना है। या तो आप ऐसा डिटेल लिख सकते हो या फिर आपको किताब में एक ये ना चार्ट दे रखा है, वही चीज़ बताई गई है स्टेप बाय स्टेप मैनर में। हमने जो अभी डिस्कस किया ना वही चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप मैनर में लिख बताया है। आप या तो बाकी पॉइंट्स मतलब लिख सकते हो या फिर आप इस टेबल को बना सकते हो एज you wish, ठीक है। चलो तो प्लांट ब्रीडिंग टेक्निक जो है, टेक्निक हम समझ लिए कि भैया हमको न्यू प्लांट वैरायटी बनानी है, ये करना है, वो करना है वगैरह वगैरह। अब भैया ख्याली पुलाव नहीं पकाया ना हमने, हमने एक्चुअली करके भी दिखाया है ना। और मैंने तुमको बताया जैसा कि नॉर्मन बोरलॉग जो है, he is considered as the father of green revolution. तो ही वॉज द वन जिन्होंने क्या किया, सबसे पहले आ, ये हाइब्रिड वैरायटीज़ बनाई भैया प्लांट की। एक मिनट रुको, मेरे को पानी पीने दो फिर बताती हूँ।
हाँ। चलो तो देखो क्या हुआ कि स्पेशली वही अपन ट्वेंटी सेंचुरी की बात कर रहे थे, है ना, जो 1900 वाला जो अपना पीरियड है उसमें क्या किया, आ, क्या किया गया कि कुछ हाइब्रिड वैरायटीज़ जो है प्लांट की वो डेवलप की गई, correct. Specially wheat and rice varieties की अगर हम बात करें तो थोड़ा उसके बारे में अपन देखते हैं कि क्या एग्जैक्टली हुआ था। नाइनटीन, देखो अपना ट्वेंटी सेंचुरी है ना, 1900 वाला जो ड्यूरेशन है उसमें देखो नाइनटीन सिक्सटीज़ में क्या हुआ, हमारा जो प्रोडक्शन है वो अचानक से बढ़ गया। वही अपना ग्रीन रिवोल्यूशन आया था ना। चलो तो उसमें क्या हुआ देखो, उसमें हुआ था डेवलपमेंट ऑफ सेमाई ड्वार्फ। ये सेनाई हो गया, इसमें सेमाई होना चाहिए, S E M I, semi dwarf varieties of wheat by Norman Borlaug, है ना। ये जो नॉर्मन बोरलॉग है इन्होंने क्या किया, सेमाई ड्वार्फ। सेमी ड्वार्फ मतलब इमेजिन करो कि पहले अपना प्लांट जो है इतना बड़ा होता था और फिर इसके बाद में इसके ऊपर क्या आते थे, ये अपने व्हीट वगैरह लगता था, है ना। अब इन्होंने जो वैरायटी बना, मतलब देखो यार तुम लॉजिक भी लगाओ ना, ये प्लांट को इतना ग्रो करने के लिए टाइम भी लगेगा बड़ा होने के लिए ऑब्वियसली, है ना। ये इतना बड़ा होने के लिए ये ज़्यादा रिसोर्सेज को भी यूज़ करेगा। इन्होंने सोचा एक काम करो, ऐसी वैरायटी बनाओ जिसकी हाइट उतनी ज़्यादा नहीं होगी, है, हाइट ज़्यादा नहीं है तो ऑब्वियसली इतना लंबा होने के लिए इसको ज़्यादा टाइम लगता है, इतना डेवलप होने के लिए कम टाइम लगेगा। बट सिर्फ टाइम की हमको प्रॉब्लम नहीं है, हमको प्रॉब्लम कुछ और थी। तो इन्होंने भाई ऐसा प्लांट बनाया जिसकी हाइट ज़्यादा नहीं है बट भैया इसके ऊपर प्रोडक्शन बहुत हो रहा है, है ना, इसकी यील्ड जो है ये बड़ी अच्छी है। तो ऐसा प्लांट जो है, ऐसी सेमाई ड्वार्फ वैरायटी वाला plant which has a shorter height but has a greater production, correct. ऐसे प्लांट को बनाने में भैया ये अपने नॉर्मन बोरलॉग जो है ही वाज सक्सेसफुल। पहला एक्सपेरिमेंट किसके ऊपर किया था इन्होंने, वीट के ऊपर करा था, करेक्ट। चलो तो इन्होंने देखो कुछ वैरायटीज बनाई, स्पेशली अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया के ऊपर आते हैं अपन अपनी कंट्री में, तो हमारी कंट्री में देखो सोनालिका, कल्याण सोना, ये हाइब्रिड वीट की वैरायटीज जो है उस टाइम बहुत फेमस हो गई थी, बहुत ज़्यादा नाइनटीन सिक्सटीज़ के ड्यूरेशन में, करेक्ट। चलो फिर और देखो, अब एक्सपेरिमेंट एक बार शुरू हो गया तो फिर वो ख़त्म नहीं होते, फिर डिफरेंट साइंटिस्ट क्या करेंगे, अपने अलग अलग एक्सपेरिमेंटेशन करते हैं। तो ऐसा ही एक्सपेरिमेंटेशन जो है ये अपने राइस प्लांट के ऊपर भी करा गया, है ना। और ये आई आर एट जो है, I R eight is actually hybrid variety of rice plant. तो ये भी कहाँ प्रोड्यूस किया गया, इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, है ना, फिलीपाइंस का ये बेसिकली इंस्टीट्यूट है।
फिलीपाइन, वहां पर क्या किया गया, ये आर एट hybrid variety of rice develop करी गई, ठीक है। एंड ताइचिंग नेटिव, ताइवान की अनदर, मतलब ताइवान में भी क्या किया गया, ये एक न्यू वैरायटी राइस प्लांट की डेवलप करी गई, करेक्ट। और ये फिर बाद में इंडिया में इन्होंने इंट्रोड्यूस करा है, चलो यार करके देखो, तुम लगाओ अपने यहाँ पे पूरे ये अपने राइस प्लांट, देखो कैसा प्रोडक्शन आता है, है ना। ऐसे इन्होंने अपने को बोला और अपन ने करके भी देखा, तो हमको पता चला भैया ये तो बढ़िया बात है, एकदम बढ़िया वैरायटी ला दी इन्होंने। और फिर एक बार अपने हाथ में ये लग गई अपनी सेमी ड्वार्फ वैरायटीज, फिर हम तो भैया हम है ना, हमने भैया लॉजिक पकड़ लिया और हमने अपनी वैरायटीज बनाना शुरू कर दिया, करेक्ट। तो इंडिया में फिर देखो बाद में जो वैरायटीज फेमस हुई वो कौन सी है, semi dwarf rice varieties such as Jaya, Padma, Ratna, है ना, ये राइस वैरायटीज है जो इंडिया में बाद में क्या है बहुत ज़्यादा अमाउंट में लगाई गई। तो these are some example of wheat and rice, ठीक है। चलो एक और ऐसा ही एग्जाम्पल देखते हैं related to the sugar cane. अब देखो शुगर केन की मैं तुमको कहानी बताती हूँ। भाई गन्ना किस लिए लगाते हैं, शुगर प्रोडक्शन के लिए, है ना, खाने के लिए ठीक है अलग बात है, बट इंडस्ट्रियल पर्पज से अगर हम देखें तो हमको शुगर बनाना है, शुगर एंड शुगर प्रोडक्ट्स बनाना है। तो देखो आ, क्या हो रहा था कि <clears throat> अपने सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया जो है, सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में जो गन्ने लगाए जाते थे उनकी स्पेशलिटी ऐसी थी भैया कि मस्त इनका स्टेम भी कैसा था, मोटा था, और ये अपना ऐसे गन्ना बड़ा सा लंबा सा गन्ना बन जाता था, ठीक है। ये अपनी ज़मीन एंड ये शुगर केन ऐसे लगते थे, ठीक है। चलो दूसरी चीज़ जो है, अगर मैं नॉर्दर्न इंडिया की बात करूँ तो नॉर्दर्न इंडिया वाले भी जो लोग गन्ने लगाते थे उसमें दिक्कत कैसी होती थी कि नॉर्दर्न इंडिया वाले जो गन्ने हैं, हाइट तो ठीक है, हाइट के बारे में अपन ज़्यादा नहीं बोलेंगे, बट वो जो गन्ना है भाई उसका स्टेम बहुत ही पतला सा होता था। ये देखो ये दूसरा वाला जो गन्ना उसका स्टेम एकदम ही पतला है। अब मैंने तुमको एक सवाल अगर पूछा, मेरे को बताओ इन दोनों गन्नों में से तुम किस गन्ने को चूज करोगे, ज्यादा शुगर किस में मिलेगी, ये मोटे वाले में मिलेगी पतले वाले में मिलेगी? तुम बोलोगे मैम मोटे वाले में, जाहिर सी बात है, है ना, कॉमन सेंस का लॉजिक है। तो फिर क्या किया अपने नॉर्दर्न पार्ट वालों ने, इन्होंने सोचा यार साउथ में तो बड़े अच्छे गन्ने लग रहे हैं, चलो एक काम करते हैं, उधर की गन्ने की जो स्पीसीज है उसको नॉर्थ में लेके जाते हैं और नॉर्थ में उसको लगाते हैं। तो बेचारे लेके गए, बट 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 दिक्कत ऐसी हुई कि अपना मोटा वाला जो गन्ना है ना, जिसका एक्चुअली नाम है हमारा सैकरम ऑफिसिनारम, है ना, ये मोटा वाला जो गन्ना है ये कौन सा है, ये है सैकरम ऑफिसिनेरम, करेक्ट। ये भैया इसको तुम लेके गए नॉर्थ इंडिया में, बट नॉर्थ इंडिया का जो टेम्परेचर है, ओवरऑल एनवायरनमेंट जो है, इसको सूट नहीं हुआ, तो वो वहाँ पे ढंग से ग्रो ही नहीं हो पाया। मतलब इसका जो इनर पोटेंशियल है वो बाहर निकल ही नहीं पाया ड्यू टू एनवायरमेंटल स्ट्रेस, है ना। तो फिर ये नाराज हो गया, अरे यार ये तो गलत बात हो रही है, हमको यार अच्छा मोटा वाला गन्ना चाहिए, है ना। जो नॉर्थ इंडिया में जो गन्ना लगता था उसका एक्चुअली नाम है सैकरम बारबेरी। ये नॉर्दर्न में, नॉर्दर्न पार्ट में लगाया जाता था, नॉर्दर्न वालों को ये पसंद नहीं आ रहा था ना, क्योंकि एक तो पतला सा बेचारा, ज़्यादा शुगर भी नहीं बना रहा। तो फिर, फिर इनको एक चीज़ नज़र समझ आई कि बर्बेरी जो है इसके पास में नॉर्दर्न इंडिया के एनवायरनमेंट में रहने वाला टॉलरेंस है, है ना। वहाँ का जो एनवायरनमेंट है उसमें बर्बेरी सस्टेन करता है, ऑफिसिनारम सस्टेन नहीं कर पाता। बट ऑफिसिनारम की अच्छी क्वालिटी क्या है, ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में शुगर बना सकता है। तो फिर इन्होंने बोला चलो ठीक है, इसका एनवायरमेंटल स्ट्रेस रेजिस्टेंस और इसकी शुगर बिल्डिंग कैपेसिटी कंबाइन कर लो भाई, दोनों को न्यू वैरायटी बनाओ। तो बस वही किया इन्होंने, हाइब्रिड बना दिया इन दोनों का। तो अब देखो, अब अपने पास जो गन्ना लगाया जा रहा है नॉर्दर्न इंडिया में, उसका भैया स्टेम भी मोटा सा है, शुगर भी ज़्यादा बना रहा है, और नॉर्थ इंडिया का उसको ये अपना एनवायरनमेंट भी सूट हो रहा है, तो हाइब्रिड बना डाला हमने, है ना। तो ये एक अच्छा एग्जाम्पल है। देखो office officinarum it has thicker stem, high sugar content, but ये नॉर्थ इंडिया में ग्रो नहीं हो रहा था, है ना। अब ये और वो बारबेरी जो है ये तो नॉर्थ इंडिया का ही प्लांट है, correct. These two varieties were cross together, इनको हमने क्रॉस कराया। एंड अब देखो अपने पास C O four one nine, four two one और फोर फाइव थ्री, ये खैर वैरायटीज के नाम है, ठीक, इनको याद रखना है। Are high yielding and having high sugar content are developed in India. कहाँ इनको डेवलप किया गया? कोयम्बटूर में इन्होंने डेवलप किया, है ना। कोयम्बटूर का जो रिसर्च सेंटर है उस रिसर्च सेंटर में इन्होंने ऐसा शुगर केन बनाया जो नॉर्थ इंडिया में भी लग पाएगा और जिसका स्टेम कैसा है, एकदम मोटा सा स्टेम है। सिंपल है, चलो ठीक है। सिमिलरली ऐसा ही आपको एग्जाम्पल दिया गया अपने हाइब्रिड प्लांट्स का। अब देखो ये जो अपना हाइब्रिड प्लांट है, जैसे मिलेट्स हम जिसको बोलते हैं ना, ज्वारी, बाजरा वगैरह वगैरह, तो ये अपने जो मिलेट्स हम जिसको यूज़ करते हैं, तो जैसे देखो हाइब्रिड मेज हम तैयार कर चुके हैं, हाइब्रिड ज्वारी हम तैयार कर चुके हैं, हाइब्रिड बाजरा हमने बना लिया है, है ना। तो इनकी मतलब इनकी स्पेशलिटी क्या है, ये जो हाइब्रिड है दे हैव हाई यील्ड, इनकी यील्ड बढ़ा चुके हैं हम, और तो और इनमें रेजिस्टेंस बढ़ा चुके हैं। कौन सा? वाटर रेजिस्टेंस, मतलब कम पानी में भी तुम इनको आराम से लगा सकते हो, है ना। तो ऐसा वाटर रेजिस्टेंस इनमें आना और तो और दूसरा क्या है, इनमें हाई यील्ड का होना, तुम ज़्यादा प्रोडक्शन भी ले रहे हो और पानी भी तुमने ज़्यादा नहीं पहुंचाया प्लांट को, मतलब पहुंचाया मतलब ऐसे ज़बरदस्ती तो तुमने नहीं करी, but even if some some time अगर किसी कारण की वजह से अगर आप प्लांट को बहुत ज़्यादा पानी नहीं भी दे पा रहे हो, स्टिल इट विल सस्टेन, है ना। तो ये environmental stress resistance, specially water stress resistance और प्लांट की क्या बढ़ा दी हमने, यील्ड बढ़ा दी। तो ये जो एग्जाम्पल है ये कैसे बता सकते हो कि इम्प्रूव्ड फूड क्वालिटी, है ना, इम्प्रूव्ड फूड क्वालिटी या फिर food quantity, improved yield, yield की बात करते हैं। हमने जो एग्जाम्पल देखे कौन से, राइस एंड वीट, दूसरा था शुगर केन और ये तीसरी अपने मिलेट्स। तो इम्प्रूव्ड यील्ड जो है ये हमको इन प्लांट्स में नजर आ रही है, करेक्ट। चलो फिर उसके बाद में कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, plant breeding for disease resistance. अब भाई हमको मालूम है कि ऑफ मतलब जो प्लांट्स होते हैं, प्लांट को भी भाई वो भी जिंदा लोग हैं, है ना, वो भी जिंदा है, उनके ऊपर भी ये पैथोजन अटैक करते हैं। कई बार कुछ प्लांट को बैक्टीरियल डिजीज़ हो सकता है, फंगल डिजीज़ हो सकता है, वायरसेस भी प्लांट को मतलब अटैक कर देते हैं प्लांट के ऊपर। तो plants they suffer from different diseases, है ना। ऐसी ही डिजीजेस का अगर अपन एग्जाम्पल देखें तो जैसे देखो कुछ फंगस जो है, फंगस प्लांट में क्या कर सकती है, ब्राउन रस्ट कॉज कर सकती है। अगर मैं तुमको इमेज दिखाने जाऊँ, है ना, तो ब्राउन रस्ट मतलब ये कुछ ऐसे दिखता है, देखो ये देखो पूरा जो स्टेम है ये ऐसे ब्राउन ब्राउन कलर की फंगस ग्रो हो रही है वहां पे, करेक्ट। तो उसको ही क्या बोला जाता है, ब्राउन रस्ट ऑफ वीट, ठीक है। फिर वही देखो दूसरी जो कंडीशन है, जैसे red rot of sugar cane. Sugar cane देखो भाई अंदर से पूरा लाल लाल हुए, हुए जा रहा है, किसकी वजह से, ये फंगस की बदौलत भाई, डिजीज है ये, है ना। और तीसरी कंडीशन जो है that is late blight of potato, fungal disorder, उसकी वजह से ये आलू देखो भाई कैसे दिख रहा है, बिल्कुल ब्राउन ब्राउन हो चुका है, तुमको देख के भी इसको खाने का मन नहीं करेगा ऑब्वियसली, है ना। तो ये क्या है, ये सारे डिसऑर्डर है, फंगल डिसऑर्डर है। मतलब ऐसा नहीं है तुम सिर्फ डिजीज है तुमको हो रहा है भाई, प्लांट की भी तबीयत खराब हो जाती है, है ना। और ये तुमको दिख रहा है प्लांट की तबीयत कैसे खराब हो रही है, तो वो पोटैटो में फंगल इन्फेक्शन की वजह से क्या हो रहा है, लेट ब्लाइट हो रहा है, है ना। शुगर केन में आपको क्या नजर आ रहा है, ये रेड रॉट नजर आ रहा है, है ना। वही अगर हम वीट की बात करें तो वीट में तुमको क्या नजर आ रहा है, ब्राउन रस्ट नजर आ रहा है, किसकी बदौलत, फंगस की बदौलत, है ना। वैसे ही बैक्टीरिया के वजह से जो अपने क्रूसीफर्स है, क्रूसीफर मतलब स्पेशली जो ब्रासिकेसी फैमिली है, <laughs> नहीं पता अब देखो ब्रासिक मतलब अपनी जो कॉलीफ्लावर हो गई है ना, या फिर, अ, अरे पत्ता गोभी, फूल गोभी, ये वाले जो प्लांट जिस, अ, फैमिली में अपन इंक्लूड करते हैं उसको अपन क्रूसीफर्स बोलते हैं, है ना। तो ये क्रूसीफर्स जो है उनमें भी क्या है, बैक्टीरिया की वजह से ये ब्लैक रॉट ये डिजीज आ जाता है। अब ये देखो ये प्लांट कैसे नजर आ रहा है तुमको, ये देखो ये अपने प्लांट के जो लीव्स है ये भैया इसकी डेथ हो, हुई जा रही है, है ना। तो ऐसा ये जो प्रॉब्लम है, this problem can arise due to bacterial infection, है ना। उसको आपने क्या नाम दे दिया, उसको आपने बोला भैया ब्लैक रॉट। और सबसे लास्ट में वायरस, टोबैको मोजाइक वायरस। अब भाई ये टोबैको मोजाइक वायरस है, ये क्या कर रहा है, प्लांट के ऊपर अटैक कर रहा है और उसकी वजह से इनके लीफ देखो बेचारा पहले तो अच्छा खासा पूरा ग्रीन रहा होगा, बट बाद में देखो ये वायरस के अटैक के वजह से ये कुछ अजीब सा ही पैटर्न नहीं बन रहा है ये लीफ के ऊपर, पूरा कलर गायब होते जा रहा है भैया लीफ का, अजीब दिख रहा है वो देखो। <laughs> तो खैर यही है बेसिकली टोबैको मोजाइक वायरस का असर। आ, तो, तो, तो हम क्या बता रहे थे, yes we were on the point कि भैया देयर आर डिफरेंट एजेंट्स जो क्या करते हैं हमारे प्लांट में डिजीजेस कॉज करते हैं, है ना। This disease causing organism can be bacteria, they can be fungus, they can be viruses, है ना। तो हमने ये ये तो आइडिया ले ली कि कौन सा डिजीज किस ऑर्गेनिज्म ने कॉज किया, है ना। अब हम तो भैया प्लांट ब्रीडिंग करवा रहे हैं ना, तो प्लांट ब्रीडिंग हम किस लिए कराएँगे अभी, इस इन पैथोजन के अगेंस्ट हमारे प्लांट में रेजिस्टेंस आ सके। मतलब अगर ये पैथोजन अपने प्लांट के बॉडी में आता भी है तो हमारी हमारा प्लांट जो है उस पैथोजन को किल कर सके, या फिर उस पैथोजन को अलाउ ही नहीं करे अपने आप को डिजीज होने दे, तो प्लांट को डिजीज नहीं होगा भैया अभी ये वाला। तो ऐसा रेजिस्टेंस हमने इसके बॉडी में डाल दिया, ठीक है। तो कुछ एग्जाम्पल्स आपको दे रही है, मतलब दिए गए हैं कि जैसे हमने क्या किया, व्हीट की एक वैरायटी बनाई हिमगिरी वैरायटी। तो ये हिमगिरी वैरायटी जो है उसमें क्या है, लीफ, हाँ लीफ एंड स्ट्राइप रस्ट के अगेंस्ट क्या है, इसके पास रेजिस्टेंस है। हिल बंट के अगेंस्ट भी इसके पास रेजिस्टेंट है, रेजिस्टेंस है, ठीक। ब्रासिका ये अपना क्रॉप, उसकी वैरायटी जो है पूसा स्वर्णिम, उसमें क्या है, वाइट रस्ट के अगेंस्ट क्या आपको नजर आ रहा है भैया, रेजिस्टेंस नजर आ रहा है। और ये वाला एग्जाम्पल जरा इंपॉर्टेंट है, पूसा स्वर्णिम जो है, remember this is the example of brassica, है ना। और इसके पास में वाइट रस्ट के अगेंस्ट आपको क्या नजर आ रहा है, रेजिस्टेंस नजर आ रहा है। एग्जाम्पल इसके ऊपर स्पेशली पूसा स्वर्णिम के ऊपर बहुत बार सवाल आ चुका है, स्पेशली mht-CET में, तो इसको थोड़ा सा याद रखना है हमको। फिर और देखो कॉलीफ्लावर जैसे वैरायटी तुमने बना ली कॉलीफ्लावर की, उसके पास में क्या black rot and curl blight के ऊपर क्या है, रेजिस्टेंस हम क्रिएट कर चुके हैं। चिली, चिली की वैरायटी भैया पूसा सदाबहार, उसमें क्या है, डिजीज रेजिस्टेंस है चिली मोजाइक वायरस के अगेंस्ट, टोबैको मोजाइक वायरस के अगेंस्ट, लीफ कर्ल के अगेंस्ट, करेक्ट। तो ऐसी हमारे पास क्या है, कुछ प्लांट वैरायटीज है, किस लिए, some plant varieties for disease resistance, है ना, डिजीज रेजिस्टेंट प्लांट वैरायटीज हम बना चुके हैं। ठीक है भाई, ठीक है, चलो अच्छी बात है। अच्छा हमने अचीवमेंट ला ली। अच्छा यहाँ पे है क्या कुछ इमेजेस? ओके ओके, देखो हिल बेंट क्या हो रहा है भाई, पूरे सीड देखो पूरे काले काले पड़ रहे हैं, है ना। वही तुम बात करो व्हाइट रस्ट, भाई लीफ के ऊपर देखो यार, ये कैसा सफेद सफेद ऐसा लग रहा है तुमने कोई पाउडर छिड़क दिया क्या ये लीफ के ऊपर, बट भाई मतलब कोई पाउडर वाउडर नहीं छिड़का है, ये डिजीज है, डिजीज, समझे हो, समझ रहे हो। वो देखो कर्ल ब्लाइट, वो पत्ता गोभी देखो भाई, उसके लीफ एक तो ऐसे कर्ल हो रहे हैं अजीब से, पूरे ब्राउन ब्राउन भी हो रहे हैं, करेक्ट। और क्या है अपने पास, और क्या है, और क्या है, चिल्ली मोजाइक वायरस, ये देखो ये पूरा पहले तो अच्छा खासा ग्रीन रहना चाहिए था, लेकिन इसमें बीच बीच में ये ऐसा ग्रीन येलो कुछ अजीब सा ही पैटर्न फॉर्म हो रहा है, करेक्ट। तो ये सारे डिसऑर्डर्स के अगेंस्ट हमने क्या किया, हमने रेजिस्टेंट वैरायटीज बना ली, ठीक है। अब देखो चलो नेक्स्ट अपन बात करते हैं, नेक्स्ट जो है म्यूटेशन ब्रीडिंग। देखो टारगेट अपना सिंपल है, टारगेट अपना ऐसा है कि हमको न्यू वैरायटी बनानी है प्लांट की, अच्छी वैरायटी बनानी है। अब अच्छी वैरायटी बनाने के लिए हमने क्या करा, अब हमको टेक्निक्स तो ढूंढनी थी, हमने वो आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन की टेक्निक्स तो ढूंढ निकाली, बट एक और टेक्निक है जिसको अपन म्यूटेशन ब्रीडिंग बोलते हैं। अब सबसे पहले अपन समझते हैं म्यूटेशन क्या है, ज़्यादा डिटेल में नहीं समझेंगे अपन, एक ओवरऑल आइडिया लेते हैं इन जनरल कि mutation is basically change, sudden change, sudden and heritable change in genetic material, है ना। किसी भी ऑर्गेनिज्म के जेनेटिक मटेरियल में जो अचानक आया हुआ चेंज जो है, सडन चेंज जो है, है ना, और जो कैसा है, हेरिटेबल है, जिसको इनहेरिट किया जा सकता है, उसे हम क्या बोल रहे हैं, उसे बोला जाता है म्यूटेशन, है ना। अब म्यूटेशन कॉज करने वाले जो एजेंट्स होंगे जिसकी वजह से ये चेंज आ रहा है हमारे जेनेटिक मटेरियल में, उनको ही हम क्या बोलते हैं, mutagen. Mutagens are the agents that cause mutation, है ना। ऐसे एजेंट जिसकी वजह से म्यूटेशन आता है उसको हमने म्यूटाजन ऐसा नाम दे दिया। तो कुछ नेचुरल म्यूटाजेंस भी है, है ना, जैसे हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ CO2 हो गया, हाई टेम्परेचर हो गया, एक्सरेज है, चलो अपन लिख देते हैं high temperature, high CO2 concentration, है ना, एक्सरेज, अल्ट्रावायलेट रेज, इनकी वजह से प्लांट में क्या है, नेचुरली म्यूटेशन आ सकता है, नेचुरली इनका जेनेटिक मटेरियल क्या हो सकता है, चेंज हो सकता है। वही अगर मैं केमिकल म्यूटाजेंस की बात करूं, कुछ केमिकल्स जो म्यूटेशन प्लांट में ला सकते हैं, ऐसे केमिकल कौन से है, नाइट्रस एसिड हो गया, है ना, ईएमएस है, मस्टर्ड गैस है, कोल्चिसिन है। चलो अपन लिख देते हैं नाइट्रस एसिड है ना, एम एस या फिर colchicine. These are some of the chemicals जो क्या कर सकते हैं भैया, अपने प्लांट में म्यूटेशन ला सकते हैं, करेक्ट। ठीक है, अब देखो ये तो चलो अपन ने जनरल इन्फॉर्मेशन ले ली। एग्जैक्टली हमने क्या किया कि प्लांट जो है, प्लांट में देखो हमको मालूम है कोई भी कैरेक्टर जो है किसी भी ऑर्गेनिज्म का, ये डिसाइड कौन करता है, उसके जीन्स डिसाइड करते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना किसी ऑर्गेनिज्म का ये जो जीन है उसको थोड़ा सा बदल दे। अब थोड़ा सा बदलना मतलब क्या करना, उसके जीन में चेंज जो लाना मतलब म्यूटेशन लाना, है ना। तो हमने क्या किया, प्लांट में ज़बरदस्ती म्यूटेशन ला दिया, either with the help of X-rays, UV rays या फिर ये नाइट्रस एसिड वगैरह वगैरह कुछ ना कुछ सब्सटेंस यूज करके हमने प्लांट का जेनेटिक मटेरियल बदल दिया। उसको ही आप क्या बोलोगे, म्यूटेशन ब्रीडिंग, है ना। तो मेथड देखो, सीडलिंग और seed are irradiated by CO sixty expose to UV bulb x-ray machines. मतलब तुमने क्या किया, ये जो प्लांट है अपने उसके सीड को एक्सपोज करवाया किसको, या म्यूटेशन कॉज करने वाले एजेंट्स को, ठीक है। और एज ए रिजल्ट हमको, मतलब देखो ऐसा नहीं हमने फालतू में ऐसे करके देखा भाई, हमको रिजल्ट्स भी मिले, है ना। और ये जो रिजल्ट्स हमारे सामने है कौन से, देखो अब जैसे देखो Jagannath variety of rice, this is an example of mutation breeding, है ना। N P eight thirty six variety of wheat, है ना, जिसके पास में क्या है, रस्ट के अगेंस्ट, रस्ट मतलब वही फंगल डिसऑर्डर, उसके अगेंस्ट इसके पास रेजिस्टेंस है। Indore two variety of cotton जिसके अगेंस्ट, सॉरी जिसके पास बॉलवर्म के अगेंस्ट रेजिस्टेंस है। बॉलवर्म एक एक्चुअली uh, एक इंसेक्ट है, ठीक है, अपन बाद में देखते हैं उसको। Regina two variety of cabbage, it is resistant to bacterial rot, है ना। तो ऐसे किसी स्पेशल डिजीज के अगेंस्ट, किसी इंसेक्ट पेस्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंस लाने के लिए हमने क्या करा, हमने भैया अपने प्लांट में म्यूटेशन ब्रीडिंग कर दी। सिंपल है। चलो अब आगे देखो, plant breeding for pest resistance, है ना। अब पेस्ट मतलब समझते हो, पेस्ट मतलब ऐसे इंसेक्ट जो हमारे प्लांट को नुकसान पहुंचाते हैं, है ना। तो पेस्ट आर जनरली क्या, कैसे लिखेंगे हम, pest are insects that provide और that promote harm to plants, especially crop plants.
जो अपने क्रॉप्स है उनको क्या कर रहा है ये भैया, नुकसान पहुंचा रहा है, उसको ही हम क्या बोलते हैं, पेस्ट ऐसा नाम देते हैं। तो अब देखो हमको प्लांट में क्या करना है, पेस्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंस लाना है, मतलब हम चाहते ही नहीं। अब देखो कई बार कुछ इंसेक्ट होते हैं जैसे कैटरपिलर है, कैटरपिलर क्या करती है, प्लांट का पूरा लीफ खा जाती है। अब लीफ निकल लिया भैया प्लांट से तो फिर प्लांट फोटोसिंथेसिस कहाँ से करेगा, फूड कहाँ से बनाएगा, रेस्पिरेशन कैसे करेगा, दिक्कत आ रही है ना। तो फिर प्लांट की डेथ हो जाती है फिर धीरे धीरे, या तो फिर उसकी ग्रोथ नहीं हो पाती ढंग से, करेक्ट। बहुत सारी दिक्कतों को प्लांट को फेस करना पड़ता है। तो ये पेस्ट भैया बहुत दिमाग खराब करते हैं यार, पूरी फसल तहस नहस कर देते हैं। तो हम चाहेंगे कि हाँ यार ऐसा प्लांट बना ले कि जिस मतलब हमारा काम भी हो जाए, प्लांट वही चाहिए, बट उसके ऊपर ये इंसेक्ट ने अटैक ही नहीं करना चाहिए। ये हमने अलग टैक्टिक लगाई, हम अपने दिमाग में अलग कुछ सोचते हैं। तो अब देखो ऐसा नहीं है सिर्फ अपन सोचने तक ही मतलब मर्यादित रहे भैया, हमने ऐसा ऐसा एक्सपेरिमेंट करा कि जैसे देखो अगर मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स की बात करूँ है ना, तो कुछ इंसेक्ट होते हैं है ना, जिसको अपन जैसिड बोलते हैं। तो ये जैसिड जो है ये जनरली किसको अफेक्ट करते हैं, अपने कॉटन के प्लांट को। तो हमने क्या किया पता है, कॉटन का जो लीफ है उसको बिल्कुल हेयरी बना दिया, हेयरी लीफ ऑफ कॉटन। अब देखो कॉटन के लीफ के ऊपर छोटे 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 से हेयर अगर आ गए तो ये जैसिड को बड़ी होती है तकलीफ। ये बोलता है यार मेरे को निकालो यहाँ से, मेरे को नहीं रुकना, मतलब इसको बड़ी तकलीफ होती है। जैसिड मतलब ये ऐसे इंसेक्ट, ये देखा होगा ना, सोप कीड़ा ज्याला म्हणतो अपन, बहुत लोगों ने देखा है, देखा है इसको। तो <clears throat> छोटे छोटे हेयर्स आने की वजह से इसको बड़ी तकलीफ होती है। तो तुमने क्या किया, <laughs> वो जो प्लांट है प्लांट की मॉर्फोलॉजी बना बढ़ा दी, मतलब चेंज कर दी ना भैया। तो जैसिड के अगेंस्ट रेजिस्टेंस लाने के लिए हमने क्या किया, हेयरी लीफ बना दिया प्लांट में। सिमिलरली ऐसा ही हेयरी लीफ जो है हमने आ, अपने वीट प्लांट में भी लाया है ना। जैसिड के अगेंस्ट ही resistance resistance in wheat plant, sorry jassid के अगेंस्ट नहीं, वीट प्लांट में जो रेजिस्टेंस आया आ, वो भी हमने बेसिकली हेयरी लीफ के थ्रू ही लाया। बट वो जो रेजिस्टेंस था, let me recall, this resistance was against cereal leaf beetle. Yes yes, ये लीफ बीटल जो है ये भी क्या कर रहा था, लीफ खाया जा रहा था पूरा, है पूरा दिमाग खराब। तो हमने क्या किया, लीफ ऐसा बना डाला कि अब उसके ऊपर ये फीड ही नहीं कर पाएंगे, जो करना है तुमको करो, है ना। तो ऐसे मॉर्फोलॉजिकल हमने भैया प्लांट के प्लांट में क्या कही है, चेंजेस ला दिए, सो that अब ये अपने जो पेस्ट है, पेस्ट कौन है इनमें, ये जैसिड हो गया है ना, या फिर ये सीरियल लीफ बीटल हो गया, अब ये प्लांट के ऊपर फीड नहीं कर पाएगा, है ना। एक ऐसा ही एग्जाम्पल जो है हमारा इंसेक्ट पेस्ट जिसको हम बोलते हैं स्टेम बोरर। स्टेम बोरर मतलब समझते हो, स्पेशली जो स्टेम अंदर से हॉलो होता है, जैसे गन्ना देखा होगा तुमने या फिर इवन बैम्बू देखा होगा, है ना, अंदर से कैसा होता है, पूरा खोखला होता है उनका स्टेम। तो ऐसे सिर्फ ये दो नहीं, नहीं मतलब ऐसे एग्जाम्पल मैंने तुमको बताया। तो ऐसे प्लांट जिनका स्टेम अंदर से बिल्कुल कैसा है, खोखला है, ऐसे स्टेम के अंदर कुछ कुछ भैया अपने ये पेस्ट रहते हैं, देखो मतलब इनकी हिम्मत। तो हमारा दिमाग, और ये क्या कर रहे हैं, पूरे प्लांट को अंदर से खराब कर दे रहे हैं भाई, स्टेम के अंदर। और सिर्फ ऐसे ही प्लांट में बहुत सारे प्लांट में घुस जाते हैं ये, अंदर घुसेंगे प्लांट को अंदर से पूरा खा जाएँगे, दिमाग खराब कर देते हैं पूरा। तो हमने क्या सोचा, एक काम करते हैं, ये प्लांट के अंदर जो हॉलो स्पेस है उसमें रह रहा था ना भैया ये स्टेम बोरर, स्टेम को पूरा सॉलिड करो, उसके अंदर इत्तू सी भी जगह मत रहने दो, अपना इंसेक्ट रहेगा किधर, है ना। हम अलग दिमाग लगाते हैं भाई, हैं। तो हमने क्या किया, ये स्टेम बोरर के अगेंस्ट क्या किया, सॉलिड स्टेम बनवा दिया। किसका, जैसे वीट प्लांट में, है ना। तो स्टेम बोरर ये अपना क्या है, आ, पेस्ट है। वीट प्लांट जो है, वीट प्लांट में हमने ये एक्सपेरिमेंट करा, ठीक है, और क्या किया, सॉलिड स्टेम बना दिया, ठीक है। ये तो मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस है। बायोकेमिकल कैरेक्टर आप देखो यार, कुछ कुछ अपने पेस्ट वगैरह जो है ये मानते नहीं, बिल्कुल भी मानते नहीं है। अब ये बोले हैं तुम हेयरी लीव्स बनाओ, तुम स्टेम को थिक करो, कोई हमको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, हमको अटैक करना है तो हम करके रहेंगे। अब ऐसे मतलब ये लातों के भूत बातों से नहीं मानते, वैसी वाली कहानी हो गई। तो अब करे क्या, तो फिर हमने सोचा चलो यार प्लांट का जो बायोकेमिकल कंटेंट है उसको ही बढ़ा दे, मतलब उसको ही चेंज करते हैं, देखते हैं ये कैसे जिंदा रहेंगे। अब देखो अपने जो इंसेक्ट है उनको क्या चाहिए, पैथो या फिर जो भी पेस्ट है बेसिकली, वो चाहेंगे कि भाई प्लांट में अच्छा खासा शुगर रहना चाहिए, तो शुगर के ऊपर अपन फीड कर लेंगे। हमने अलग सोची दुनिया, मतलब हमारी सोच कुछ अलग ही है। हमने बोला कि भाई हम ऐसा प्लांट बनाते हैं जिसमें क्या है, शुगर कंटेंट एकदम कम है, है ना, शुगर कंटेंट कम है, नाइट्रोजन कंटेंट भी कम है, लेकिन एस्पार्टिक एसिड कंटेंट बहुत ज़्यादा है। ये एस्पार्टिक एसिड कंटेंट ज़्यादा होने की वजह से ये स्टेम बोरर की भाई मतलब वो रह नहीं पाता उसमें। तो हमने देखो क्या किया, हमने बायोकेमिकल कैरेक्टर्स में हमारा जो प्लांट है उसमें क्या किया, हाई एस्पार्टिक एसिड और दूसरा जो कैरेक्टर है that is low nitrogen and sugar content.
ऐसा मॉडिफिकेशन प्लांट में ला दिया, है ना। अब ये जो मॉडिफिकेशन आया है अपने प्लांट में, ये कौन से प्लांट में आया है? ये भाई आया है अपने मेज प्लांट में, है ना। Such modification were developed in maize plant, ठीक है। अब ये मेज प्लांट में ऐसे मॉडिफिकेशन आने की वजह से भाई अपना जो स्टेम बोरर था, अब ये प्लांट के ऊपर फीड ही नहीं कर पा रहा, उसको शुगर मिल ही नहीं रही, ये बेचारा नाराज हो गया, तो अपना प्लांट बच गया ना। इसको नाराज होने दो, हमको कौन सा फर्क पड़ रहा है, हमको हमारे मेज प्लांट को बचाना था, हमने बचा लिया, है ना। तो ऐसे जो अपने आ, हम क्या बोलेंगे, these are some of the example, शायद एक दो एग्जाम्पल और भी आपको किताब में मिल जाए, एक बार गो थ्रू कर लीजिए। तो ऐसे हमने क्या किया, प्लांट ब्रीडिंग करी, इसलिए for developing resistance against insect pest, है ना। चलो, yes, pest resistance variety, resistant varieties की आपको कुछ एग्जांपल्स भी दिए, जैसे ब्रासिका, है ना, आ, पुसा गौरव वैरायटी का नाम, इधर कौन से इंसेक्ट पेस्ट के अगेंस्ट तुमको रेजिस्टेंस मिला वो सब भी दिया, दिया गया है, है ना। तो इसको एक बार गो थ्रू करना, कई बार ना कैसा सवाल आता है, स्पेशली वो मैच द फॉलोइंग टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, स्पेशली हमारे सीईटी में। इस वाले लेसन से ये वाला जो अपना पार्ट है ना, इसमें तुमको मैच द फॉलोइंग टाइप के ही एग्जाम्पल बहुत सारे मिलेंगे, क्वेश्चन ज़्यादा मिलेंगे। तो ये जो टेबल्स आपको दिए गए हैं, एग्जाम्पल्स जो दिए गए हैं, किसके अगेंस्ट आपको रेजिस्टेंस मिल रहा है, ये थोड़ा सा आपको यार रटना ही पड़ेगा, है ना। इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती, अगेन मैंने तुमको पहले ही बताया इन्फॉर्मेटिव टाइप का लेसन है तो देखना ही पड़ेगा। अच्छा ये देख लो एक बार, ये दिखता है भाई जैसिड ऐसा, है ना, ग्रीन ग्रीन बेचारा छोटू सा, बेचारा नहीं है कोई, बड़ा दिमाग खराब करता है ये, है ना, स्मेल अजीब आता है। ये भाई एफिड है ना, इनको एफिड्स बोला जाता है। ये देखो यार, ये है बॉलवर्म, है, दिमाग ही खराब कर रहा है देख के। और ये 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 देखो, इसको पसंद करते हो तुम, दिमाग खराब होता है ना तुम्हारे फ्रूट में, ऐसे ये निकल ली है, मतलब ऐसे कैटरपिलर निकल ली, कैटरपिलर भी नहीं है यार ये, छोड़ो इसको। तो इनको बोलते हैं फ्रूट बोरर, है ना, फ्रूट के अंदर से निकलते हैं भैया ये। ये स्टेम बोरर, ये देखो हॉलो बेचारा अपना स्टेम था उसके अंदर में घुस लिए, पूरे स्टेम को खराब कर रहे हैं अंदर से, करेक्ट। चलो तो ये जो है हमने प्लांट ब्रीडिंग की टेक्निक्स एंड बाकी चीज़ें जो है ये समझ ली। अब अपना जो नेक्स्ट पॉइंट है that is related to tissue culture. अब देखो टिश्यू कल्चर जो है it is again one of the revolutionary techniques, मतलब बहुत सारे डिफरेंट टेक्निक्स का बेसिकली एक मिक्सचर है। बट टिश्यू कल्चर में हम क्या कर रहे हैं, लेबोरेटरी में, याद रखो एक मतलब इसको हम क्या बोल सकते हैं, इन विट्रो, है ना, या फिर इन लेबोरेटरी हम क्या कर रहे हैं, हमारे पसंद का प्लांट ग्रो कर रहे हैं, which will have हम बोल सकते हैं कि which the plant of superior quality या फिर वही मतलब पसंद पसंदीदा क्वालिटीज़ का प्लांट हमने क्या किया, इन विट्रो ग्रो किया। तो ऐसी ही कल्चर को क्या बोला जाता है, tissue culture. But tissue culture थोड़ा सा मतलब क्या कर रहा है ना, प्लांट की कुछ डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ को भी एक्सप्लोर करता है। अब ये डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ कौन सी, तो प्लांट की जो टिश्यूज़ है, स्पेशली प्लांट में देखो दो ही टाइप की टिश्यूज होती है, मेरिस्टेमेटिक एंड परमानेंट। तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज ऐसी है प्लांट में जो डिवाइड कर पाती है, है ना, एक सेल से दो सेल, दो से चार, चार से आठ, ये सेल डिवीजन की जो प्रॉपर्टी है ये सिर्फ मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज के पास होती है। तो सिर्फ इसकी इतनी ही प्रॉपर्टीज नहीं है, मतलब प्लांट जो है they are very different compare to us. पता है क्यों? क्योंकि देखो हमारे बॉडी में ऑलमोस्ट हर सेल डिवाइड कर पाती है। अब जैसे आपकी स्किन की cell, it can divide, but अगर किसी बंदे ने आपके स्किन की सेल ले ली और भाई ये स्किन की सेल को ऐसे लेबोरेटरी में कल्चर मीडियम में डाल दिया, उसको मतलब जितने इंपॉर्टेंट कंपोनेंट चाहिए थे वो दे दिए, तो एक स्किन की सेल से पूरा इंसान तो नहीं बन पाता, है ना, वो नहीं बन पाता। मतलब हमारी एक टाइप की सेल क्या करेगी, दो सेल बनाएगी, चार बनाएगी, बट भाई पूरा इंसान नहीं बना पाती। Different type of cell, different type of organs, ये एक टाइप की सेल नहीं बनाती है, correct. Plant on the other hand, plant की जो मेरिस्टेमेटिक सेल है, a single meristematic cell has the ability to develop and differentiate into a complete new plant body. उसी को बोला जाता है टोटीपोटेंसी, है ना। तो टोटीपोटेंसी क्या है? It is the potential ability of meristematic cell of plants to develop and differentiate into a complete new plant body. ये लो इधर नीचे में, है ना, उस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं टोटीपोटेंसी। एक सिंगल सेल से कंप्लीट न्यू प्लांट बन सकता है भैया, है ना। चलो तो अब देखो अपन वापस आते हैं अपने बेसिक, अ, बात पे, दैट इज टिश्यू कल्चर। तो टिश्यू कल्चर में हम क्या कर रहे हैं, प्लांट की इसी टोटीपोटेंसी को एक्सप्लोर कर रहे हैं। वी नो एक प्लांट से, सॉरी, एक सेल से तुम क्या कर सकते हो, पूरा प्लांट बना सकते हो। तो जनरली हम क्या करते हैं, किसी प्लांट से जो अच्छा प्लांट होगा, जैसे अपने पास इमेजिन करो वो वाला प्लांट था, कौन सा, बहुत सारे आम और स्वीट वाले आम बनाने वाला, है ना। तो उस प्लांट से मैं क्या करूँगी, थोड़ी सी मेरिस्टेमेटिक सेल्स ले लूँगी, उन मेरिस्टेमेटिक सेल को लैब में क्या करूँगी, डिवाइड करने लगाऊँगी और हर एक सेल से न्यू प्लांट बना दूँगी।
कर सकते हैं ना अपन ऐसे। तो इसी को बोला जाता है टिश्यू कल्चर। आप क्या कर रहे हो, किसी दूसरे प्लांट से आपने दे, देखो ना नाम से समझ रहा है, टिश्यू ली तुमने किसी दूसरे प्लांट से, अब ये दूसरे प्लांट से जो टिश्यू निकाली गई उसको बोला जाता है एक्स प्लांट। तो this explant is grown in vitro to develop new plant bodies, वही है टिश्यू कल्चर, है ना। तो अपन इसको लिख देते हैं tissue culture is actually combination of different techniques. चलो ऐसे ही लिखते हैं, combination of various techniques revolving around production of desired plants in vitro from a small tissue sample, है ना। छोटे टिश्यू सैंपल को लेकर आपने क्या किया, इन विट्रो भैया उसको डेवलप किया, ग्रो किया और बहुत सारे प्लांट बना दिए, उसको आपने टिश्यू कल्चर ऐसे बोला। एक्सप्लांट मतलब explant is the tissue obtained from a plant with desirable trait, है ना। ऐसा प्लांट जिसके पास अपने पसंद का ट्रेट था, उससे हमने जो टिश्यू निकाली उसको ही बोला जाता है एक्सप्लांट, है ना। तो अब देखो ये जो टिश्यू कल्चर है, टिश्यू कल्चर में देखो हम कर क्या रहे हैं भाई, प्रोसेस सिंपल है। टिश्यू कल्चर में हमने ये देखो, ये इमेजिन करो ये अपनी मदर प्लांट है ना, इस मदर प्लांट से हमने क्या किया, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, फॉर एग्जांपल जैसे अपना एक्सिलरी बड वगैरह है, है ना, तो वहाँ से हमने वो बड को निकाला, टिश्यू निकाली छोटू सी, मेरिस्टेमेटिक सेल है, उसमें लैटरल मेरिस्टेम है, सॉरी लैटरल नहीं अपना आ, अरे यार क्या बोलते हैं इसको, अपाइकल, दूसरा जो है इंटरगैलरी, हाँ ठीक है। तो इंटरगैलरी वाला मेरिस्टेम हमने निकाल लिया, कोई भी निकालो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बेसिकली तुमने मेरिस्टेमेटिक सेल अपने ये ओरिजिनल प्लांट से निकाली। अब उस टिश्यू को आप क्या बोलते हो, एक्सप्लांट बोलते हो, है ना। तो इस एक्सप्लांट को आपने क्या किया, लेबोरेटरी में भैया एक टेस्ट ट्यूब में ऐसा मतलब पूरा कल्चर मीडियम डाल दिया, मतलब कल्चर मीडियम मतलब ये अपनी टिश्यू जिसमें ग्रो कर सके या फिर टिश्यू को डिवाइड होने के लिए जो कुछ मिनरल न्यूट्रिएंट्स लग रहे थे वो पूरे इसमें डाल दिए और इसको बोला भाई तो डिवाइड कर, है ना। तो अब सब कुछ जब मिल रहा है अपने टिश्यूज को तो ये क्या करेगी, डिवाइड करेगी। देखो पहले इत्तू सा ये था, अब बहुत सारी सेल्स बन गई यहाँ पे, है ना, पूरा साइज ही बड़ा हो गया, क्योंकि इसको बराबर से न्यूट्रिएंट्स मिले जा रहे हैं। और तो और देखो बाद में क्या होता है, ये जो टिश्यूज ऐसे पहले तो छोटू सी टिश्यू थी, फिर इसने नंबर बढ़ा दिया सेल्स का, बाद में क्या हुआ, ये जो ऐसा अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ टिश्यू है ना, इसको कैलस, इसको कैलस बोला जाता है, है ना। तो एक कैलस फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। बाद में, बाद में धीरे धीरे क्या होता है, ये जो सेल्स है ये डिफ्रेंशिएट होने लगती है। डिफ्रेंशिएट मतलब अब ये सिर्फ ऐसी बहुत सारी मेरिस्टेमेटिक सेल्स नहीं रहती, हर एक मेरिस्टेमेटिक सेल क्या करेगी, सम ऑफ द सेल ये बोलेगी भाई मैं लीफ बनाऊंगी, कुछ बोलती है मैं स्टेम बनाऊंगी, कुछ बोल रही मैं स्टेम के अंदर जो एंडोडर्मिस की लेयर है वो बनाऊंगी, कुछ बोल रही मैं जाइलम बनाऊंगी, कुछ बोल रही मैं फ्लोएम बनाऊंगी, है ना। तो ऐसे हर एक सेल जो ये क्या कर रही है, अपना एक particular structure and function obtain कर रही है, उसी प्रोसेस को बोला जाता है डिफरेंशिएशन, है ना। तो अभी ये टिश्यू कल्चर में देखो क्या हुआ, नेक्स्ट स्टेप आई डिफरेंशिएशन की। एंड जैसे ही आपको क्या दिखा, ये छोटे छोटे से प्लांट यहाँ पे डेवलप होते हुए दिख गए। इन प्लांट को आपने यहाँ से लगा निकाला और भाई दूसरे अपने गमलों में जाके लगा दिया, बन गया ना तुम्हारे प्लांट्स। इतनी सी छोटी सी तुमने टिश्यू निकाली, उससे नए नए प्लांट्स बना दिए। वही है भाई टिश्यू कल्चर, सिंपल है, बिल्कुल ही सिंपल। लॉजिक पकड़ लो तुम, फिर एक बार लॉजिक पकड़ लिया ना फिर तुमको कोई नहीं रोकेगा देखो टॉपिक समझने से, है ना। चलिए तो अब देखो ये जो अपना टिश्यू कल्चर का जो पूरा प्रोसेस है, है ना, प्रोसेस तो तुमको मैंने बता दिया, मेरे ख्याल से डिटेल मतलब और तो क्या ही बताएंगे, वही बेसिकली डिटेल है। डिटेल जो आपको याद रखनी है दैट इज दिस वन, कि आपको अगर टिश्यू कल्चर ऐसा करना है, है तो आपको किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी, क्या चीज़ें आपको चाहिए होगी। तो ऑब्वियसली सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि टिश्यू कल्चर आप जहाँ पे कर रहे हो, है ना, उसके वो जितने भी ग्लासवेयर्स होंगे उनको क्या करना पड़ेगा, उनको स्टरलाइज करना पड़ेगा, है ना। स्टरलाइज करना मतलब उनको साफ करना भैया एक तो। तो आपने क्या किया, डिटर्जेंट और hot water, sorry hot air, इनके हेल्प से वो पूरा डिसइंफेक्ट कर दिया, है ना। स्टरलाइज कर दिया मतलब डिसइंफेक्शन, डिसइंफेक्शन की प्रोसेस। पूरे ग्लासवेयर में कोई भी पैथोजन नहीं रहना चाहिए, बैक्टीरिया नहीं, ये नहीं, वो नहीं, जर्म नहीं रहना चाहिए, इसलिए पूरा तुमने इसको क्लीन कर दिया, दैट इज स्टरलाइजेशन, है ना। फिर बाद में आपने क्या किया, जो न्यूट्रिएंट मीडियम है, है ना, उस न्यूट्रिएंट मीडियम को भी आपने क्या किया, एक मतलब इसे हम क्या बोलेंगे, even this nutrient medium was sterilised, उसको हमने ऑटोक्लेव किया, उसको उबाला और एक कांस्टेंट प्रेशर मेंटेन किया करीब 15 पाउंड पर स्क्वायर का, सॉरी पर स्क्वायर इंच का। एंड ये कब तक किया हमने, करीब 20 मिनट तक, क्योंकि वो जो न्यूट्रिएंट मीडियम है, न्यूट्रिएंट मीडियम मतलब ये वाला जिसमें पूरे न्यूट्रिएंट्स, पानी, ये वो जो प्लांट के डेवलपमेंट के लिए लग रहा है, वो सारे कंटेंट यहाँ पे नीचे है, उसको अपन न्यूट्रिएंट मीडियम बोल रहे हैं ना। तो ये न्यूट्रिएंट मीडियम को भी अपन क्या करते हैं, उबालते हैं।
क्योंकि इसके अंदर भी कोई पैथोजन नहीं आना चाहिए। उसके अंदर पैथोजन आ गया तो भैया ये अपने टिश्यू को क्या करेगा, डिजीज कॉज करेगा, हमको वो नहीं चाहिए। तो इसको भी क्या करता, करा जाता है, ऑटोक्लेव किया जाता है, उसको हाई प्रेशर में रखा जाता है वगैरह, ठीक है। तीसरी चीज देखो क्या है, एक्सप्लांट जो है, एक्सप्लांट को हम ट्रीट करते हैं किससे, 20% ethyl alcohol and 0.1% H G C L two, ठीक है, क्योंकि एक्सप्लांट पे डिसइंफेक्ट करना है ना हमको। और ऑटो सॉरी इनोक्यूलेशन चैम्बर में हम क्या करेंगे, by using UV radiation, uh, tube for 1 hour before, अरे रे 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 ये ऐसा क्या हो गया, आधा ही स्टेटमेंट क्यों हुआ है भैया यहाँ पर। चलो बे-, <laughs> चलो एक सेकंड, एक सेकंड, हम बताते हैं हम एग्जैक्टली करने क्या वाले हैं। अ, हाँ, इनोक्यूलेशन चैम्बर में देखो हमने क्या किया, by using UV radiation, UV ray, UV rays tube for 1 hour before actual process, है ना, एक्चुअल प्रोसेस जो है बिफोर पूरा अपना एक्सप्लांट ये वो उसको भी हमने क्या किया, मतलब तुमने ये एक्सप्लांट इसमें डाल दिया है ना, अब इसको तुम क्या करोगे, यूवी रेस को एक्सपोज करोगे, बोलोगे भाई हमको किसी भी तरीके का कोई रिस्क नहीं लेना है, है ना। चलिए तो ऐसा हमने करा। और भी कुछ एडिशनल कंडीशंस हमको याद रखनी है, जैसे जब आप टिश्यू कल्चर करने जा रहे हो तो टेम्परेचर कितना होना चाहिए, 18 से 20 प्रतिशत, 20 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, ठीक है। पीएच जो है हमारे न्यूट्रिएंट मीडियम का, ये इंपॉर्टेंट है, देखो ये वाले पॉइंट्स इसके ऊपर से एमसीक्यू बनता है कि पीएच जो है 5 टू 5.8 मेंटेन करना है, है ना। अच्छा खासा एरेशन हो सके, एरेशन मतलब भैया हवा आती जाती रहे, ऑक्सीजन मिल सके हमारे टिश्यूज को, क्योंकि उनको रेस्पिरेशन करना है, है ना। चलो तो ये कंडीशंस का हमने ध्यान रखना है। अब देखो अगर मैं टिश्यू कल्चर की बात करूँ तो बे-, वैसे देखा जाए तो on the basis of nature of explant, वो एक्सप्लांट तुमने कहाँ से निकाला उसके बेसिस के ऊपर तीन डिफरेंट टाइप के टिश्यू कल्चर है, सेल कल्चर, ऑर्गन कल्चर और एम्ब्रियो कल्चर, है ना। तुमने कहाँ से निकाला, उसमें से तुम क्या ग्रो करना चाहते हो, उसके बेसिस पे ये तीन टाइप है। अगेन आपको किताब में ये तीनों टाइप को ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं, ज़्यादा क्या मतलब कुछ भी एक्सप्लेन नहीं किया, सिर्फ नाम दे के रखे, तो इसलिए अपन इसके ऊपर ज़्यादा अपने एफर्ट्स नहीं डालेंगे, है ना। टाइम अपने पास लिमिटेड है तो लिमिटेड इन्फॉर्मेशन को ही हम स्टडी करेंगे, ठीक। तो these are three different type of tissue culture based on nature of explant. वही अगर मैं इन विट्रो ग्रोथ के बेसिस पे अगर टिश्यू कल्चर के टाइप्स देखूँ तो वो है दो टाइप, एक है कैलस कल्चर, दूसरा है सस्पेंशन कल्चर। इन दोनों को भैया एक्सप्लेन कर रखा है, है ना। कैसे एक्सप्लेन किया है देखो कि जो कैलस कल्चर होता है, है ना, कैलस कल्चर में हम क्या करते हैं कि जो न्यूट्रिएंट मीडियम हमने लिया था वो भाई होता है सॉलिड। ये देखो यहाँ पे लिखा है कैलस कल्चर में, ये हमारी जो टेस्ट ट्यूब थी, है ना, लेट से ये अपनी टेस्ट ट्यूब, इसके ऊपर हमने ये एक्सप्लांट डाल दिया, बट एक्सप्लांट के नीचे में ये जो न्यूट्रिएंट मीडियम है ये लिक्विड नहीं है भाई, ये सॉलिड है। तो सॉलिड मीडियम के ऊपर अगर आप किसी एक्सप्लांट को ग्रो कर रहे हो तो उस कल्चर को आपने क्या नाम दिया, that culture is a callus culture, है ना। The development and organisation of tissue is lost. Callus form हो रहा है मतलब क्या है, एक तुमने छोटी सी टिश्यू निकाली, tissue completely divide, sorry continuously divide हो रही है, डिवाइड हो रही है, डिवाइड हो रही है, mass of undifferentiated cell form हो गया, उसी को आप बोलते हो कैलस। मतलब ऑर्गेनाइजेशन ऑफ टिश्यू जो है ये लॉस हो चुका है। मतलब यहाँ पे कौन सी प्रोसेस हुई, डी डिफरेंशिएशन की प्रोसेस हो गई, ठीक है। बाद में cells of explant form a mass of, हाँ चलो देखो वही बता रही थी मैं, उसी की वजह से क्या है डी डिफरेंशिएशन की प्रोसेस हुई, पूरा कैलस फॉर्म हो गया, करेक्ट। कैलस मतलब मास ऑफ अनडिफरेंशिएटेड सेल, है ना, उसी को हम कैलस ऐसे नाम देते हैं, तो कैलस फॉर्मेशन हो गया। फिर callus can be induced to form. अब ये जो कैलस है, तुमको सिर्फ ऐसा मास नहीं रखना है भैया मेरिस्टेमेटिक सेल्स का, तुमको उससे क्या करना है, न्यू प्लांट बॉडी बनानी है, है ना। तो फिर क्या किया जाता है, उस ये जो कैलस है उसमें प्रोसेस होती है जिसको हम बोलते हैं प्रोसेस ऑफ ऑर्गेनोजेनेसिस। ऑर्गेनोजेनेसिस मतलब प्लांट के डिफरेंट ऑर्गन्स जो है ये डेवलप हो रहे हैं, है ना। कौन से, जैसे कुछ रूट लाइक ऑर्गन डेवलप हुए उसको तुमने बोला rhizogenesis. Shoot like organ develop हो रहे तो उसको आपने नाम दिया कॉलोजेनेसिस, करेक्ट। तो ऐसे ऑर्गन्स डेवलप हुए, फिर धीरे धीरे क्या होगा, न्यू प्लांट भी डेवलप होगा, करेक्ट है। चलो तो ये है अपना कैलस कल्चर। वही अगर मैं किसकी बात करूं भैया, अपने second type of tissue culture जो है, है ना, which is suspension culture. Suspension culture में हमने जो मीडियम यूज किया था, न्यूट्रिएंट मीडियम, वो कैसा है भाई, लिक्विड मीडियम है, ठीक है। क्या किया जाता है, स्मॉल ग्रुप ऑफ सेल और single cell is used as explant. देखो इसमें हमने पूरी टिश्यू ली थी, सस्पेंशन कल्चर में एक सिंगल सेल भी अपने पास रहना तभी भी काम बन जाता है। Sometimes small number of cell, चार पांच सेल भी मिलके कर सकते हो, सिंगल सेल से भी तुम क्या कर सकते हो, सस्पेंशन कल्चर बना सकते हो, ठीक है। हाँ, एक याद रखना है कि सस्पेंशन कल्चर में हमको एजिटेटर की जरूरत पड़ती है। एजिटेटर मतलब जो ये फ्लूइड को कंटिन्यूअसली मिक्स कर सके, है ना, सो दैट भैया वो फ्लूइड में क्या हो सके, अपना जो ऑक्सीजन है ये कॉन्स्टेंटली कंटिन्यूअसली मिक्स हो पाए। तो ऐसा एजिटेटर जो है it is required for suspension culture. Callus culture में तुमको उसकी जरूरत नहीं पड़ी थी। तो ऐसे दो टाइप्स हैं हमारे टिश्यू कल्चर के, करेक्ट। चलो तो फिर देखो टिश्यू कल्चर तुमने कर दिया, अब टिश्यू कल्चर का ही रिजल्ट हमको किसमें दिखता है, माइक्रो प्रोपगेशन में। अब माइक्रो प्रोपगेशन मतलब भी सिंपल है, micro propagation is this step.
कि आपने क्या किया, ये जो छोटी छोटी सी अपनी प्लांट की टिश्यूज थी, है ना, या फिर ये हम टिश्यूज में छोड़ दो, ये जो अपना एक्स प्लांट है, इस एक्स प्लांट को डिफरेंशिएट करके प्लांट की क्या डेवलप की, या तो न्यू टिश्यूज डेवलप की, या फिर प्लांट के और ऑर्गन्स डेवलप किए, या फिर कंप्लीट प्लांट ही डेवलप कर दिया। तो वो जो टेक्निक है, ऐसी टेक्निक जहाँ पे हमने small amount of explant से प्लांट का न्यू टिश्यू या ऑर्गन या कंप्लीट प्लांट बना दिया, उसको ही बोला जाता है माइक्रो प्रोपगेशन, है ना। अपन डेफिनेशन लिख देते हैं, क्या है भैया, टेक्निक, सिर्फ टेक्निक नहीं, इन विट्रो टेक्निक, ये जरूरी है। टेक्निक, अरे भाई, टू डेवलप डिजायर्ड टिश्यू और ऑर्गन और complete plant with the help of explant, और with the help of नहीं, sorry, from explant, from explant with the help of tissue culture. उसी प्रोसेस को हमने क्या नाम दिया, उसी को हमने बोल दिया माइक्रो प्रोपगेशन, है ना। तो हमारा, अ, अ, अगर हम इंडियन मार्केट अगर <laughs> देखें, है ना, तो क्या किया जा रहा है देखो इंडिया में, अ, this micro propagation process is used for commercial production of plant like orchids, chrysanthemum, eucalyptus and fruit plant like banana, grape, citrus, है ना। ये माइक्रो प्रोपगेशन का ही हम यूज करके हमने क्या किया, ये भैया कमर्शियल प्रोडक्शन कर दिया कुछ प्लांट्स का, है ना। चलो तो यहाँ पे अपना माइक्रो प्रो-, अच्छा हाँ, ये एडवांटेजेस रह गए, करेक्ट। तो एडवांटेजेस कौन से कौन से है देखो, हम्म, हम्म, देखो टिश्यू कल्चर की वजह से हमको क्या मिल रहा है, हमको भाई, आ, sorry micro propagation, tissue culture नहीं, माइक्रो प्रोपगेशन का यूज कहाँ हो रहा है, it helps in rapid multiplication of plant, जाहिर सी बात है, है ना। Large number of plantlets are obtained within short period of time and in a very small space. छोटे से जगह में तुम बहुत सारे प्लांट्स बना सकते हो, करेक्ट है। Plants are obtained throughout the year, कोई तुमको मतलब ऐसा बंधन नहीं है भाई कि तुमको सिर्फ धूप काले में ही ये प्लांट बनाना है, ठंड में ही बनाना है, कभी भी बना लो, तुम्हारा जब मन करे, रात को नींद से उठ के बनाओ, कौन रोकेगा तुमको? मम्मी पापा रोक सकते हैं, वो अलग कहानी है।
नेक्स्ट देखो प्रोडक्शन ऑफ क्लोन्स, क्लोन बनाए जा रहे हैं क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कैरेक्टरिस्टिक्स लॉस होने के चांसेस है ना। आपने क्लोन बनाया, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू प्लांट को डेवलप किया है ना, तो वेरिएशन आने का चांस ही नहीं। ठीक है भैया, और देखो क्या कर सकते हैं अपन, rare plant and endangered species are multiplied and they can be saved, है ना। रेयर प्लांट को आप सेव कर सकते हो। Production of new variety in short time span, है ना, आप न्यू वेराइटीज भी बना सकते हो with the help of this micro propagation, specially somatic hybrid, उसको साइब्रिड बोला जाता है। अब जैसे मैं एग्जांपल अगर तुमको बताऊँ कि सोमैटिक हाइब्रिड कैसे बनाया था अपने, वो पोमैटो है ना, पोमैटो <laughs> क्या करा था पता है क्या, पोमैटो एक ऐसा प्लांट, मतलब एक कंसेप्ट ऐसी थी कि भाई प्लांट के ऊपर, मतलब जो ऊपर स्टेम है, स्टेम के ऊपर टोमेटो लग जाए और जो नीचे अंडरग्राउंड स्टेम जो है वहाँ पे पुट, मैंने गलत बोला क्या, स्टेम के ऊपर टोमेटो लगे और जो अंडरग्राउंड स्टेम है वहाँ पे पोटैटो डेवलप हो। ऐसा इन्होंने मतलब एक, एक मतलब एक आइडिया लाया था। कुछ कुछ प्लांट्स ऐसे डेवलप भी किए इन्होंने। इन्होंने मतलब क्या अपनी ही साइंटिफिक कम्युनिटी है यार, और कौन करेगा। बट देन अगेन वो जो एक्सपेरिमेंट है, although it is successful, but वो हर जगह पे वो पॉसिबल नहीं हो पाता, वो पोमैटो लगाना, है ना। चलो खैर, तो ऐसा जो है ये है अपना माइक्रो प्रोपगेशन। फिर उसके बाद अपन बात करते हैं सिंगल सेल प्रोटीन्स की। तो देखो, अगर मैं सिंगल सेल प्रोटीन्स के बारे में आपको कुछ बताने जाऊँ तो let us first dwell on the fact कि ऐसा बोला जाता है कि भैया 2050 के ड्यूरेशन में, है ना, 2050 जब तक आएगा तब पता है हमको वन, चलो अपन ये फैक्ट ही लिखते हैं। ऐसा माना जा रहा है कि 2050 के ड्यूरेशन तक हमको 1250 मिलियन टन, मिलियन टन बहुत ज़्यादा हो गया क्या, एक सेकेंड, टन भैया ये थाउजेंड किलो बहुत ज़्यादा हो रहा है, लेकिन पॉपुलेशन भी तो उतनी बढ़ रही है ना, तो शायद हाँ इतना ही सही है। क्या हो रहा है इन 2050 प्रेडिक्शन है, 2050 में हमको 1250 मिलियन टन ज़रूरत होगी किसकी भाई, मीट एंड डेयरी की, है ना। प्लांट का तो छोड़, अपन ने प्लांट वाला कंप्लीट कर लिया, ठीक है। हम बोल रहे हैं कि प्लांट, देखो प्लांट के ऊपर तो अपन डिपेंड कर ही रहे हैं, but large amount of population it is, मतलब डाइट इनकी दोनों है, प्लांट बेस्ड और एनिमल बेस्ड, है ना। तो अब कुछ प्रोटीन्स है, एनिमल बेस्ड प्रोटीन्स बोल दो, या फिर अब मिल्क है जैसे, तो ये मीट हो गया, ये हमको तो एनिमल से ही मिल रहा है, है ना। तो इनका बोलना है कि बढ़ते पॉपुलेशन को देख के जब 2050 आ जाएगा तो भाई इतना ज़्यादा फूड का प्रोडक्शन तुमको करना पड़ेगा हर साल। बहुत ज़्यादा नहीं हो गया ये अमाउंट, दिस इज़ टू मच। और एवरी ईयर इतना ज़्यादा फूड का प्रोडक्शन करना, इट इज़ नॉट that easy, है ना, ये इतना आसान भी नहीं है। तो फिर अब ज़रूरतें तो बढ़ने वाली है भाई, ज़रूरतों को पूरा कैसे करें, है ना, ये बहुत डिफिकल्टी है। कुछ कुछ प्रोटीन जो है तुमको शायद प्लांट से नहीं मिल पाते, मीट अगर तुम खाओ तो वहाँ से आराम से मिल जाएंगे, है ना, मीट खाओ या फिर एनिमल बेस्ड जैसे डेयरी प्रोडक्ट्स है उसमें से शायद तुमको मिल जाएंगे, एग्स हो गए उसमें से मिल जाएंगे। बट अगेन इन सब चीज़ों का प्रोडक्शन कितना किया जाए भाई, कितना ओवर एक्सप्लॉइट करेंगे हम एनिमल्स को। तो फिर ये सब चीज़ें सोचते सोचते अपने साइंटिस्ट एक कंक्लूजन पे आया कि भाई ऐसा है कि देयर आर सर्टेन ऑर्गेनिज्म, छोटे छोटे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म भाई, इनमें प्रोटीन कंटेंट भरपूर होता है, भरपूर, है ना। तो ऐसे microbes which have high protein content, high protein, high lipid, high vitamin, high nutrient content रखने वाले unicellular organism, they can be used as food source. हमारी जो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है, प्रोटीन, मिनरल्स, विटामिन्स, है ना, इसकी जो रिक्वायरमेंट है वो कंप्लीट करने के लिए हम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के ऊपर भी तो फीड कर सकते हैं। इन्होंने ऐसा मतलब थ्योरी रखी एंड वही है हमारे single cell protein. What we are doing, single cell proteins मतलब क्या, use of microbes in their crude form, crude और रिफाइंड फॉर्म, मतलब या तो तुम, तुमने इसको क्या किया, ड्राई कर दिया, है ना, या फिर उसकी प्रोसेसिंग करा दी। ऐसे अपने जो माइक्रोब्स है, है ना, ड्राई किए हुए या फिर ड्राई ऐसा नहीं, ड्राइड है, इंग्लिश वर्ड लगाएगी वरना, ड्राइड और रिफाइंड या फिर प्रोसेस्ड माइक्रोब्स जो है, है ना, ऐसे, या फिर उनका क्रूड फॉर्म, मतलब लाइव फॉर्म में ही तुम क्या कर रहे हो, उसको खा रहे हो। क्यों खा रहे हो? सो दैट तुम्हारी प्रोटीन, मिनरल और विटामिन की जो, अ, रिक्वायरमेंट थी वो पूरी हो सके, है ना। So the use of microbes in their crude और refined form to complete protein, minerals and vitamins रिक्वायरमेंट, है ना। हम माइक्रोब्स को यूज कर रहे हैं हमारी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए, उसी को बोल रहे हैं हम। ऐसे ही माइक्रोब्स जिनको हम यूज कर रहे हैं उन्हीं को हम बोलते हैं सिंगल सेल प्रोटीन्स, है ना। तो सिंगल सेल प्रोटीन्स जो है, देखो इनका इतना हमको ये इतना 1250 मिलियन टन ऑफ मीट हमको प्रोड्यूस भी नहीं करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि सिंगल सेल प्रोटीन छोटे छोटे से ही बेचारे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, करेक्ट। कम मास में ये क-, हमको क्या कर सकते हैं, ज़्यादा न्यूट्रिशनल वैल्यूज प्रोवाइड कर सकते हैं, करेक्ट। तो ये एक बहुत ही अच्छा रेनोवेटिव आइडिया है, करेक्ट। चलो, तो ऐसे single cell protein produce sorry provide करने वाले जो अपने माइक्रोब्स है उनकी आपको यहाँ पर लिस्ट दी गई है, तो इसको गो थ्रू करिएगा क्योंकि ये ज़रूरी है ज़रा। कि जैसे कुछ फंगस है, एस्परगिलस नाइगर, ट्राइकोडर्मा वायरिडी, है ना, ये कुछ फंगस है जो आपको क्या कर सकते हैं, आप जिनको सिंगल सेल प्रोटीन की तरह यूज़ कर सकते हो। आपने इवन ये भी देखा होगा कि स्पेशली जो अपने एस्ट्रोनॉट्स वगैरह होते हैं स्पेस में जो चले जाते हैं, they can not take larger food material, मतलब ब्रेड लेके चले गए, चिकन लेके चले गए, मटन लेके चले गए, ऐसा नहीं होता यार। उनको क्या है, एक तो या-, मतलब, अ, कम से कम वजन में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन कंटेंट प्रोवाइड करने वाला फूड चाहिए, है ना। तो ऐसे ही एस्ट्रोनॉट्स वगैरह जो है they generally use single cell protein, but हमारा बोलना है सिर्फ एस्ट्रोनॉट को क्यों, हम तो हमारे जनरल पॉपुलेशन को भी दे सकते हैं। सिंगल सेल प्रोटीन जो है ये प्रोड्यूस करने बहुत डिफिकल्ट नहीं है, आराम से तुम इनको कहीं भी प्रोड्यूस कर सकते हो। कल्चर मीडियम ऐसा नहीं है भैया इनका, नहीं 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 तुमको वो वाला उधर से कोई तो केमिकल मंगाना पड़ेगा तभी ये डेवलप होंगे, कोई ज़रूरत नहीं है, तुम तुम्हारे बिल्कुल रॉ ऑर्गेनिक मटीरियल के ऊपर भी इसको ग्रो कर सकते हो, है ना। तो सिंगल सेल प्रोटीन जो है they can be, uh, considered as very good source of protein, minerals, vitamins, और ये हमारी, uh, पॉपुलेशन में जो हिडन हंगर है उस हिडन हंगर को भी किसी मतलब एक, एक, uh, लेवल तक क्या कर सकते हैं, मिटा सकते हैं, है ना। चलो, तो प्रॉब्लम्स तो देखो अपनी सो-, सोसाइटी में है बहुत ज़्यादा है। एक और ऐसी ही टेक्निक जिसको बोलते हैं हम बायोफोर्टिफिकेशन। अब चलो मैं तुमको समझाती हूँ बायोफोर्टिफिकेशन क्या है। Biofortification is basically a technique in which food quality is improved. Food की क्वालिटी की बात करें, क्वांटिटी नहीं बोल रहे अपन। The quality of food is improved and this process is actually known as biofortification, है ना। Improvement in the quality of food is called biofortification. अब देखो तुम ये इंप्रूवमेंट किसमें ला रहे हो, आप इंप्रूवमेंट ला रहे हो उसके प्रोटीन कंटेंट और प्रोटीन क्वालिटी में, ठीक है। आपने ये बायोफोर्टिफिकेशन लाया, इंप्रूवमेंट लाई ऑयल कंटेंट एंड क्वालिटी में। प्रोटीन का कंटेंट अच्छा हो, प्रोटीन की क्वालिटी अच्छी हो, ऑयल का कंटेंट और क्वालिटी अच्छी हो, विटामिन कंटेंट उसमें अच्छा हो और माइक्रो न्यूट्रिएंट का कंटेंट एंड क्वालिटी अच्छी हो। ये बेसिकली तुम्हारे टारगेट थे, है ना। तो तुमने प्लांट को क्या किया, ऐसे कुछ स्पेशल प्लांट जो है ये डेवलप किए, करेक्ट। आप याद रखो biofortification is simply improvement in food quality, है ना, फूड की क्वालिटी में इंप्रूवमेंट लाना, करेक्ट। चलो तो कुछ एग्जाम्पल जो है, देन अगेन देखो एग्जाम्पल्स है, याद करने पड़ेंगे, थ्योरेटिकल पार्ट है, याद करने जैसे ही है। तो मैंने तुमको पॉइंट समझा दिया कि देखो अब जैसे fortified maize having twice the amount of amino acid which is lysine and tryptophan. देखो amino acid are the component of protein, है ना, अमीनो एसिड से ही प्रोटीन बनते हैं। तो जैसे लाइसिन और ट्रिप्टोफैन ये जो अमीनो एसिड है, इनका कंटेंट हमने किसमें बढ़ा दिया, मेज में बढ़ा दिया, है ना। मेज से जनरली अपने को कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा मिलता है, अभी अपन ने फोर्टिफाइड मेज जो बनाया उसमें से प्रोटीन भी मिलेगा भाई तुमको। वीट, वीट की एक वैरायटी देखो जैसे एटलस 66, इसमें क्या है, it has high protein content and iron fortified rice has 5 times more iron than normal. सही है भाई, आय तुम, अ, चावल खाओ तुमको आयरन मिल जाएगा, करेक्ट। कौन सा बायो फोर्टिफाइड अगर राइस खा रहे हो तो। Vegetable crops like carrot and spinach have more vitamin A and minerals, सही है, है ना। Vitamin C enriched bitter gourd and tomato have been developed by A I A R I, है ना, Indian Agriculture Research Institute, A I A R I मतलब। तो इन्होंने क्या किया, ऐसी special, uh, bitter gourd and, uh, tomato की वैरायटीज बनाई जिसमें क्या है विटामिन सी का कंटेंट भी अच्छा खासा है। वैसे तो आप बोलो मैम, अ, टोमेटो में तो वैसे भी विटामिन सी रहता ही है, बट हमने क्या किया और उसकी क्वालिटी बढ़ा दी भाई, है ना। चलो तो ये अपना बायोफोर्टिफिकेशन जो है यहाँ पे डन है। अब देखो बिल्कुल छोटा सा ही पार्ट बचा है अपना इस लेसन का, that is our animal husbandry, है ना। अब एनिमल हस्बेंड्री जो है, तो एनिमल हस्बेंड्री में आप एग्जैक्टली क्या करने वाले हो, आ, जो, आ, ह्यूमंस के लिए, है ना, आ, पर्सनल मतलब कमर्शियल यूज के लिए जो एनिमल्स है उनको आप क्या कर रहे हो, उनको रियर कैसे करना, उनको उनकी देखभाल कैसे करना, ये पूरा साइंस जिसमें इंक्लूड किया जाता है उसको हम एनिमल हस्बेंड्री बोलते हैं, करेक्ट। अब एनिमल्स को देखो बहुत सारी रिक्वायरमेंट के लिए ग्रो किया जाता है। जैसे अगर हम कैटल्स की बात करें तो cattles are generally reared for milk. अगर हम, अ, पोल्ट्री की बात करें so poultry are generally reared for egg and their meat production, correct है। हनी बीज, हनी बीज को अपन हनी के लिए, अ, रियर करते हैं, हनी और बीज वैक्स के लिए। फिशरीज अगेन मीट के लिए, है ना। और, अ, अगर मैं किसकी बात करूँ, और सिल्क, सिल्क वर्म जो है उसको रियर किया जाता है सिल्क प्रोडक्शन के लिए वगैरह वगैरह। तो आप समझ रहे हो कि हमारी ज़रूरतें जो है ये बहुत डाइवर्स है भाई, और हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हम एनिमल्स को क्या कर रहे हैं, उनकी देखभाल कर रहे हैं अपने फ़ायदे के लिए। हमको कोई आके पड़ी नहीं है, हम खराब ही लोग हैं, हर जगह अपना फ़ायदा देखते हैं, है ना। तो हमारे फ़ायदे के लिए हम कुछ एनिमल्स को क्या कर रहे हैं, उनको अपने साथ रख रहे हैं, उनका लालन पालन कर रहे हैं, है ना, उनको बड़ा प्यार कर रहे हैं और उनसे अपना फ़ायदा निकाल रहे हैं। Basically that is animal husbandry, correct. तो एक एक करके अपन समझेंगे कि एनिमल हस्बेंड्री की जो प्रोसेस है, है ना, ये एनिमल हस्बेंड्री इन जनरल तो अपन ने देख लिया, बट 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 यहाँ भी कंडीशन वही लागू होती। कौन सी कंडीशन? कि अगर, अगर आपको लेट us say I want a cow who has good quality of milk and good quantity of milk, मेरे को दो क्वालिटीज चाहिए। चलो नहीं, दूसरा अपन सॉरी सॉरी क्वालिटी एंड क्वांटिटी नहीं लेते, एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं। मुझे ऐसी काऊ बनानी है जिसके पास अच्छी क्वालिटी का मिल्क हो सके और इस काऊ के पास डिजीज रेजिस्टेंस हो सके। ये मैंने एग्जांपल ले लिया, ठीक है। अब भाई कई बार ऐसा हो सकता है ना कि कोई काऊ ऐसी है कि जो बहुत अच्छी क्वालिटी का मिल्क बनाती है बट किसी डिजीज़ की वजह से बड़ी जल्दी बीमार पड़ती है। होता है ऐसा, हर किसी में भैया खामियां होती है। तो मुझे काऊ ऐसी चाहिए जिसके पास रेजिस्टेंस भी ज़्यादा और जिसकी क्वालिटी भी अच्छी हो मिल्क की। तो मैं क्या करूँगी, मैं भाई ऐसी गाय को चूज़ करूँगी, है ना, which will produce good quality of milk, है ना, ऐसी गाय को मैंने चूज़ किया। अब जो अपना बुल होगा, मैं ऐसे बुल को चूज करूंगी जिसके पास स्ट्रेस रेजिस्टेंस या फिर डिजीज रेजिस्टेंस ज़्यादा है। इन दोनों को मैंने सिलेक्ट किया, उनके बीच में फर्टिलाइजेशन करवाया, ब्रीडिंग करवाई और मेरे को हाइब्रिड मिल गया। तो अब ये जो हाइब्रिड है इसके पास मम्मी की प्रॉपर्टी आ गई अच्छे मिल्क क्वालिटी की, पापा की प्रॉपर्टी आ गई हाई रेजिस्टेंस की, हाइब्रिड बन गया, करेक्ट। तो यही जो टेक्निक्स है, ये जो प्रोसेस है, इनको ही हम ब्रीडिंग टेक्निक्स ऐसे बोलते हैं। तो एनिमल ब्रीडिंग जो है it is of two types. पहला जो टाइप है इसको हम बोलते हैं इन ब्रीडिंग, सेकंड टाइप जो इट इज नोन एज, अरे भाई आउट ब्रीडिंग, ठीक है। दो टाइप है, इन ब्रीडिंग एंड आउट ब्रीडिंग। इनके अलावा कुछ और भी टेक्निक्स होती है जैसे artificial hybridization and multiple ovulation embryo transfer, short में उसको मोएट बोलते हैं। ये सारी चीजें अपन आराम से समझते हैं। देखो इन ब्रीडिंग की अगर मैं बात करूं, है ना, what is this inbreeding? तो इनब्रीडिंग का मतलब होता है Continuous self, sorry continuous selfing, sorry selfing भी नहीं बोलेंगे, कंटिन्यूअस ब्रीडिंग बिटवीन मेंबर, और कंटिन्यूअस वर्ड नहीं भी छोड़ो यार, फिर से बनाते हैं, रुको, breeding between members, between superior members, superior animal of same breed that share, share नहीं भाई, share common ancestor for 4 to 6 generation. अब देखो मैं इसका मतलब समझाती हूँ, देखो ज़्यादा दिल पे नहीं लेना, बट समझ, समझना भी है। आप इमेजिन करो, ये भाई अपनी काऊ, ये बुल है ना। अब इन दोनों के बीच में हमने ब्रीडिंग करवाई और इनके बच्चे हुए। सपोज करो मतलब, अ, इन दोनों के बीच में हम ब्रीडिंग करवाते रहे और इन टोटल इनके 4 बच्चे हुए। अब इन चारों में से देखो ये ऐसे 4 इनके बच्चे। अब हमने क्या करा, इन दोनों के बीच में ये जो इनके 2 बच्चे उनके बीच में ब्रीडिंग करवा दी फिर से, फिर इनके बच्चे होंगे, लेटेस्ट से इनको भी क्या हुआ, 4-5 बच्चे हो गए, चलो 5 बनाते हैं, है ना। ये देखो ये भाई इनको बच्चे हुए। अब हमने क्या करा, इन दोनों के बीच में ब्रीडिंग करवा दी, इन दोनों के बीच में ब्रीडिंग करवा दी, ठीक है। इनके भी कुछ अपने बच्चे होंगे, इनके भी अपने बच्चे होंगे, ठीक है भाई, हैं। तो अब देखो अब हम और क्या करा रहे हैं, हमने ये जो 2 बच्चे हैं बेचारे, इनके बीच में ब्रीडिंग करवाई है ना, इनके फिर से बच्चे हो गए वगैरह वगैरह। ये प्रोसेस तुम कंटिन्यू करते ही जा रहे हो, हैं, इनके बीच में ब्रीडिंग कराई। तो ये जो टेक्निक है इसी को बोला जाता है इनब्रीडिंग। देखो ध्यान से सुनो, इनब्रीडिंग में हम बोल क्या रहे हैं भाई, कंडीशन अपनी क्या है, breeding between superior animal. Superior animal मतलब कौन सा, ये देखो ये जो अपनी गाय है, है ना, ये क्या कर रही है, अच्छी क्वालिटी बना रही है भैया मिल्क की, क्वालिटी भरपूर बिल्कुल बढ़िया है इसमें। ये जो भैया बुल है इसमें रेजिस्टेंस बढ़िया है, एनवायरमेंट या फिर डिजीज रेजिस्टेंस इसमें हाई है। तो ऐसी सुपीरियर क्वालिटीज है ना, अच्छी क्वालिटीज है, अच्छी क्वालिटी वाले एनिमल के बीच में हमने ब्रीडिंग करवाई, ठीक है, यहाँ तक भी ठीक है। बट कितने जनरेशन के लिए, मतलब कम से कम, चलो फिर से सुनो, देखो inbreeding is the technique, breeding technique between superior animal of same breed that shares common ancestor for four to six generation. ठीक है, देखो इन दोनों को तुम ऑब्जर्व करो, उन दोनों को छोड़ दो, इन दोनों को ऑब्जर्व करो। ठीक है, ये देखो ये गाय और ये भैया बुल, है ना। इस काऊ के पास अच्छी क्वालिटी ऑफ मिल्क प्रोडक्शन है, इसके पास रेजिस्टेंस अच्छा है, एनवायरमेंटल रेजिस्टेंस, है ना, या फिर डिजीज रेजिस्टेंस। इनके बीच में मैंने क्या कराई, ब्रीडिंग कराई, मतलब वही आर्टिफिशियल फर्टिलाइजेशन करवाया। तो ये जो दो है अपने पास, ये फीमेल और ये मेल, है ना, you look at them and आपको नजर आएगा भाई इन दोनों के जो एंसेस्टर है वो तो एक जैसी है, इनके मम्मी पापा एक ही है, है ना। ये जो दो है इनके भी मम्मी पापा सेम ही थे, इनके भी मम्मी पापा एक जैसी है, इनके भी मतलब दादा दादी परदादा परदादी सारे एक जैसी है, है ना। इनकी जो दादी है, सॉरी इनकी जो मम्मी है वही इनकी मम्मी है, इनके जो दादा है वही इनके भी दादा है, करेक्ट। तो ऐसे कॉमन एंसेस्टर शेयर करने वाले दो सुपीरियर एनिमल्स के बीच में तुमने अगर इनब्रीडिंग करवा दी तो उसको बोला, मतलब उनके बीच में ब्रीडिंग करवा दी तो उसे हम बोलते हैं इनब्रीडिंग। ठीक है, एक चीज याद रखो कि कंटिन्यूअसली ऐसी ये प्रोसेस करने की वजह से थोड़े से कॉम्प्लिकेशन भी आते हैं। तो हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, कंटिन्यूअस इनब्रीडिंग may lead to inbreeding depression, है ना। कंटिन्यूअस इनब्रीडिंग की वजह से क्या आ सकता है, इनब्रीडिंग डिप्रेशन आ सकता है। अब इनब्रीडिंग डिप्रेशन मतलब क्या कि ये देखो, ये कांस्टेंट तुम इनब्रीडिंग करे जा रहे हो, फैमिली के फैमिली में ही ब्रीडिंग करा रहे हो, तो उसकी वजह से स्पेशली जो डिजीज कॉजिंग जीन्स जो होते हैं वो उभर के आते हैं, रेसेसिव डिजीज कॉजिंग जीन उभर के आते हैं। दूसरी चीज़, ये जो अपने प्लांट्स है उनकी रिप्रोडक्टिव फिटनेस कम हो जाती है, रिप्रोडक्टिव एबिलिटी उनकी कम होने लगती है, रिप्रोडक्टिव, अ, विगर कम हो जाता है उनका, है ना। तो <clears throat> उसी को बोला जाता है इनब्रीडिंग डिप्रेशन। तो अब भाई तकलीफ तो होगी ना, ये वाले जो बेचारे दो एनिमल्स हैं ये आगे जाके ढंग की प्रोजेनी नहीं बना पाएँगे, डिजीज वाली प्रोजेनी बनाएँगे, है ना, ऐसी प्रोजेनी बनाएँगे जो रिप्रोडक्टिवली मतलब उतनी ज़्यादा एक्टिव ही नहीं हो पाएगी, तो दिक्कत हो गई। तो उसी को बोला जाता है इनब्रीडिंग डिप्रेशन। तो फिर इसमें से बाहर कैसे निकले, तो इनब्रीडिंग डिप्रेशन जो है it can be cured by out crossing. चलो, इनब्रीडिंग डिप्रेशन can be cured by out crossing. ठीक है, चलो अब आउट क्रॉसिंग क्या है बताते हैं ना, रुको तो थोड़ा सा पेशेंस रखो। <laughs> चलो अब देखो, देखो इनब्रीडिंग की बात कर ली हमने, यहाँ वाली ये वाली बात हो गई अपनी। आउट ब्रीडिंग की बात करते हैं, ब्रीडिंग टेक्निक ही देख रहे हैं ना, तो आउट ब्रीडिंग समझते हैं। अब आउट ब्रीडिंग देखो यार, आउट ब्रीडिंग की कहानी ऐसी है, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझो आप। अक्षर भैया खराब आ रहे हैं, देखो outbreeding is actually the technique in which breeding between superior male and female, अरे of same or different breed that do not share common ancestor for 4 to 6 generation, है ना। आउटब्रीडिंग मतलब क्या, जिनमें आपको ये ऐसा फैमिली की फैमिली में शादी वाला नखरा नहीं दिख रहा है ना, ऐसे ब्रीडिंग को हम क्या बोलते हैं, आउटब्रीडिंग। तो आउटब्रीडिंग के भी क्या है, तीन टाइप्स है। तीन टाइप कौन से? पहला जो टाइप है इसे हम बोलते हैं आउट क्रॉसिंग। दूसरा जो टाइप है भाई उसको हम बोलेंगे क्रॉस ब्रीडिंग, और तीसरा जो टाइप है इसे बोला जाता है इंटरस्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन। ठीक है, देखो समझते हैं, तीनों को समझेंगे, चिंता मत करो। देखो यार आउट, अ, क्रॉसिंग में देखो क्या हो रहा है। आउट क्रॉसिंग में आपने क्या किया, ब्रीडिंग करवा दी दो एनिमल्स के बीच में, सुपीरियर क्वालिटी के दो एनिमल्स के बीच में ब्रीडिंग करवाई, which don't share common ancestor for 4 to 6 generation, ये वाली कंडीशन लागू है, but between two same breed, है ना। हमने क्या किया, ये देखो क्रॉस बिटवीन वही सुपीरियर male and female of same breed that do not share common ancestor. मतलब इनके दादा परदादा एक जैसे नहीं है, ऐसे के बीच में तुमने ब्रीडिंग करवा दी, वो क्या है भैया, वो आउट ब्रीडिंग, सॉरी उस वो है आउट क्रॉसिंग, ठीक है। क्रॉस ब्रीडिंग मतलब, तो देखो यहाँ पे आप क्या करोगे, अक्रॉस बिटवीन वही superior male and female of different breed but same species, है ना। एक स्पीसीज की जो डिफरेंट ब्रीड है उनके बीच में तुमने अगर क्रॉस किया तो उसको बोलोगे क्रॉस ब्रीडिंग। अब मतलब देखो जैसे आ, अब दो डॉग्स देख लो ना, डॉग की डिफरेंट ब्रीड्स है तुमको मालूम है, जैसे हस्की है और पोमरेनियन है, है ना। अब ये दो डिफरेंट ब्रीड्स है, इन दोनों के बीच में तुम क्रॉस कराओ तुमको कोई भलता तीसरा ही ब्रीड मिल जाएगा, है ना, तुम उसको पोम्स्की बोलते हो, करेक्ट। तो ऐसा ये जो दो डिफरेंट स्पीसीज तो डॉग ही है, है ना, बट इन दोनों के बीच में तुमने क्रॉस कराया डिफरेंट ब्रीड के बीच में, तो सेम स्पीसीज की डिफरेंट ब्रीड में क्रॉस करा दिया, तो that is known as cross breeding, है ना। इसका एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल तुमको बताया गया है, दैट इज, uh, दिस, uh, हिसर्डेल। बेसिकली हमने क्या किया, the cross was made between Bikaneri ewe, ewe मतलब ये भाई फीमेल, फीमेल शिप जो होती है उसको अपन ईव बोलते हैं, करेक्ट। और मरीनो रैम, जो रैम मतलब क्या है, जो शिप है उसका मेल जो होता है उसे रैम बोला जाता है। तो अब इन दोनों के बीच में जब हमने क्रॉस किया तो एज ए रिजल्ट हमें जो हाइब्रिड मिला ना उसका ही नाम हमने दिया हिसर्डेल, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल भी याद रखिए, इसके ऊपर भी सवाल आता है कि क्रॉस ब्रीडिंग में हमने क्या देखा, देखो this is one breed, Bikaneri is one of the breed of sheep, Merino is another breed of sheep, है ना। इन दोनों के दो डिफरेंट ब्रीड्स के बीच में हमने क्रॉस किया और हमको एक तीसरी ब्रीड मिल गई। खैर इसको तब मतलब एग्जाम्पल याद रखना है हमको, बट डेफिनेशन क्या बोल रही है, क्रॉस ब्रीडिंग मतलब cross between superior male and female of different breed of same species, है ना। यहाँ पे क्या हो रहा था, superior male and female of same species same breed, है ना। चलो इंटरस्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन ये तो भैया पूरे बाहर ही है मतलब दुनिया के। यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, क्रॉस बिटवीन वही superior male and female of different but related species. दो डिफरेंट स्पीसीज के बीच में तुमने क्रॉस करा दिया, उसको तुम क्या बोल रहे हो, इंटरस्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन बोल रहे हो, है ना। जैसे आपको क्रॉस दिखता है किसके बीच में, ये अपना मेल हॉर्स है ना, मेल हॉर्स को एक्चुअली स्टैलियन बोला, चलो अपन ऐसे लिखते हैं, यार जान दो तुमको ध्यान में नहीं आएगा, है ना, ऐसे लिखेंगे मेल हॉर्स और फीमेल डोंकी, इनके बीच में अगर क्रॉस कराया तो हमें जो एनिमल मिलता है उसको बोला जाता है हिनी, है। और अगर फीमेल हॉर्स, फीमेल हॉर्स को मेयर बोला जाता है भाई, है ना, और ये जैक और ये जिनी, हाँ <laughs> तो मे सॉरी फीमेल हॉर्स और मेल डोंकी, इनके बीच में मेल डोंकी को जैक बोला जाता है और फीमेल डोंकी को जिनी बोला जाता है, है ना। इनके बीच में अगर क्रॉस किया तो उससे हमें क्या मिलता है, म्यूल मिल जाता है। तो देखो ना हमने क्या किया, दो डिफरेंट स्पीसीज के बीच में ही क्रॉस करा कर दिया, है ना। बट तुम ऐसा नहीं सोचोगे हाँ भाई हम क्रॉस करेंगे कमीलियन और हाथी के बीच में, भाई वो बहुत डिफरेंट है, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज में नहीं करो हाँ क्रॉस। तुमने सोचा सांप और टाइगर के बीच में क्रॉस करते हैं, अरे भाई बहुत डिफरेंट है यार स्पीसीज, ऐसे इतने भी मतलब दिमाग मत लगाओ, जो थोड़ी रिलेटेड स्पीसीज है उसके बीच में अगर हमने क्रॉस किया तो उसको हम बोलते हैं इंटरस्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन, है ना। तो this is another breeding technique. Similar breeding technique जो है उसको हम बोलते हैं अपना यस आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन। अब भैया artificial hybrid sorry artificial insemination actually होना चाहिए यहाँ पे, ऐसा कैसे मिस्टेक हो गया भैया, है यहाँ आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होना चाहिए था ना। देखो तीसरी टेक्निक क्या बोला जाएगा इसमें, आप क्या करोगे, सीमन जो है transfer of semen from superior male is superior male into reproductive tract of superior female, है ना। जो सुपीरियर मेल है उसके पास से आपने क्या किया, सीमन कलेक्ट किया। सीमन मतलब बेसिकली ऐसा फ्लूइड जिसमें क्या है, स्पर्म्स प्रेजेंट है। तो ऐसे स्पर्म कंटेनिंग फ्लूइड को आपने क्या किया, मेल से कलेक्ट किया और इसको ट्रांसफर कर दिया फीमेल के बॉडी में, फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में। उसको आप क्या बोलते हो, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। तो ऐसे भी ब्रीडिंग करी जा सकती है। और सबसे लास्ट जो टेक्निक है इसको हम बोलते हैं मोएट, है ना। तो मोएट मतलब क्या, it refers to multiple ovulation embryo transfer, है ना। अब मोएट का मतलब, चलो मैं तुमको स्टेप्स समझाती हूँ। देखो अब इमेजिन करो अपने पास एक सुपीरियर मेल है, है ना। ये जो मेल है इसके पास से हमने क्या किया, सीमेन कलेक्ट करके रख दिया, पहले ही कर, कलेक्ट कर दिया, है ना। तो इसके पास से सीमेन, सीमेन कलेक्शन हो गया। जो फीमेल है, सुपीरियर फीमेल, हमने क्या किया, ये सुपीरियर फीमेल को एफएसएच लाइक हार्मोन दे दिए। दे दिए मतलब ऐसे खा ले भाई, ऐसा नहीं करा। ये जो सुपीरियर फीमेल है, तो अब ये सुपीरियर क्वालिटी की जो फीमेल है, है ना, उसके बॉडी में हमने क्या किया, एफएसएच लाइक हार्मोन ट्रांसफर कर दिया। तो उसकी वजह से क्या होगा, ये जो फीमेल है उनके बॉडी में सुपर ओवुलेशन हो जाएगा। जनरली क्या होता है ना कि काऊ वगैरह जो है, ये जो अपने मैमल्स है, उनके बॉडी में एक ओवुलेशन में जनरली एक सिंगल एग जो है ये ओवरी के बाहर निकलता है, है ना। हमने क्या किया, एफएसएच लाइक हार्मोन्स देखिए मल्टीपल ओवुलेशन करवाया। तो ये फीमेल क्या करेगी, एक के जगह बहुत ज़्यादा, मतलब सात आठ एग जो है या फिर ओवम जो है ओवरी के बाहर रिलीज करेगी, है ना। उसको हम बोलते हैं सुपर ओवुलेशन। तो ये क्या किया हमने, आ, या फिर मल्टीपल ओवुलेशन। तो एफएसएच लाइक हार्मोन दे के हमने वो फीमेल के बॉडी में सुपर ओवुलेशन या फिर आपको किसको क्या बोलो, मल्टीपल ओवुलेशन जो है ये करवाया, ठीक है। फिर बाद में तीसरी जो स्टेप है हमने क्या किया पता है, हमने किया आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करवाया, जब ओवुलेशन हो जाएगा तो उसके बॉडी में आर्टिफिशियल सीमेन को ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। फिर बाद में, बाद में हम क्या करते हैं, वो जो फीमेल है उस फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में, स्पेशली उसके फैलोपियन ट्यूब हो गई या फिर उसके यूट्रस से हम क्या करेंगे, अपने आ, <clears throat> जो एम्ब्रियोज है, है ना, eight to thirty two cell stage वाला जो एम्ब्रियो उसको बाहर निकालेंगे। तो अब हम लिखते हैं यहाँ पे removal of embryos from female reproductive tract कौन सी स्टेज में? Eight to thirty two cell वाली स्टेज में हमने उनको क्या निकाल, क्या किया? बाहर निकाल लिया। और बाद में transfer of embryos into uterus of surrogate, है ना। सरोगेट मतलब ऐसी आ, ऐसी काऊ जो आ, क्या कर रही है, अपना यूट्रस प्रोवाइड कर रही है ये अपने एम्ब्रियोज को ग्रो करने के लिए। उसके बॉडी में रिप्रोडक्शन वगैरह कुछ नहीं हुआ, उसने सिर्फ अपना यूट्रस दिया कि सो दैट ये एम्ब्रियोज जो है वहाँ पर क्या हो सके, ग्रो कर सके, है ना। तो ये जो प्रोसेस है इसे बोला जाता है मल्टीपल ओवुलेशन एम्ब्रियो ट्रांसफर। अब ये हमने क्यों किया? क्योंकि अब देखो ये अपनी सुपीरियर फीमेल उसके एक रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट से एम्ब्रियोज निकल लिए, है ना। तो अब इस ये जो फीमेल है, now this is again available for next cycle of multiple ovulation, है ना। तो ये जो है इसे बोला जाता है मोएट, करेक्ट। चलो अब इसके बाद में देखो अपन अपने पूरे डिफरेंट वही अपने एनिमल हस्बेंड्री के ऊपर बात करते हैं और बहुत ही सिंपल है। मैं सच बताऊँ तुम एक बार ये पॉइंट रीड कर लो, कहीं तकलीफ नहीं जाएगी, सिंपल है। देखो डेयरी फार्म मैनेजमेंट से अगर अपन शुरू करें, मेरे को बताओ यार डेयरी फार्म मैनेजमेंट क्यों किया जाता है? क्योंकि तुमको क्या चाहिए, milk and milk based product बनाने हैं, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, डेयरी फार्म मैनेजमेंट कर रहे हैं, है ना। अब तुमको भैया गाय पालनी है, है, गाय पालनी मतलब तुमको डेयरी फार्म मैनेजमेंट करना है, तो आपको किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, मतलब आपने कौन सी प्रिकॉशन लेनी चाहिए? अच्छी क्वालिटी की गाय होनी चाहिए ऑब्वियसली, जो अच्छा अमाउंट और अच्छी क्वालिटी का मिल्क प्रोड्यूस कर सके, सही है ना, ओके। दूसरी चीज़ तुमको क्या करना पड़ेगा, इनको अब गाय भैया तुम्हारे छत के ऊपर तो नहीं रखोगे, उनको रहने के लिए जगह चाहिए, so you will need proper space, दूसरी रिक्वायरमेंट। तीसरी रिक्वायरमेंट क्या है कि इनको अच्छा खासा आप फॉडर प्रोवाइड कर सको, अच्छा साइलेज प्रोवाइड कर सको। साइलेज मतलब क्या कि ये कैटल के लिए जो फूड आप प्रोवाइड करते हो, है ना, which is rich in oil cake, mineral salts, है ना, ये सारी चीज़ें उनकी विटामिन्स, ये उनके रिक्वायरमेंट कंप्लीट हो सके, इसलिए उनको अच्छा खाद, मतलब सॉरी खाद नहीं, सॉरी, उनको क्या पहुंचाना है, फॉडर पहुंचाना है, है ना। अपने कैटल्स को डिजीज ना हो सके इसलिए उनका वैक्सीनेशन करवाना वगैरह वगैरह, ये सारी टेक्निक्स जो है ये आप करोगे, करेक्ट। मतलब ये टेक्निक्स नहीं, ये सारी प्रिकॉशंस आप लोगे, ठीक है भैया, ये हमने करा, ओके।
रेगुलर अपना जो वेटरनरी डॉक्टर है उसकी विजिट आपके पास होनी चाहिए, अच्छा खासा हाइजीन मेंटेन होना चाहिए अपने फार्म में, है ना। तो ये चीज़ें obviously we have to do it. अब जो इम्पॉर्टेंट पार्ट है देखो ये अपने डेयरी फार्म मैनेजमेंट पे, वो क्या है कि कौन सी ब्रीड्स को आप सिलेक्ट करोगे, है ना, या फिर कौन सी ब्रीड्स जनरली सिलेक्ट की जाती है। तो this is the important part. जैसे अगर हम इंडियन ब्रीड की बात करें, काउज की जो इंडियन ब्रीड है जो अच्छी मिल्क प्रोड्यूस करती है वो है जैसे सहीवाल, सिंधी और गिर। इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, स्पेशली मैच द फॉलोइंग में आ जाएगा या फिर पॉइंट ब्लैंक ही पूछा जाएगा कि भाई इनमें से कौन सी इंडियन ब्रीड है काउज की, है ना। एग्जॉटिक ब्रीड जो जिनका ओरिजिन इंडिया में नहीं हुआ, दूसरी कंट्री से तुमने इंडिया में मंगवाया, है ना। तो ऐसी जैसे ये ऐसी एग्जाम्पल कौन है, Jersey, brown Swiss, Holstein, these are the example of exotic cow, है ना। चलो Indian breed of buffalo, buffalo का भी तो मिल्क हम लेते हैं भाई। तो इंडियन ब्रीड जो है देखो बफेलो की, ये जैसे Jafarabadi, Mehsana, Murrah, Nagpuri, Nili and Surti, these are the breeds of buffaloes, है ना। चलो तो ये अपना डेयरी फार्म मैनेजमेंट बिल्कुल सिंपल है भैया, है ना। जैसे तुमने डेयरी फार्म मैनेजमेंट किया वैसे ही तुम क्या कर रहे हो, पोल्ट्री फार्म मैनेजमेंट कर रहे हो। अब पोल्ट्री फार्म मैनेजमेंट किस लिए किया जाता है, it is done for two purpose. एक तो हमको एग प्रोडक्शन करना है, दूसरा हमको मीट प्रोडक्शन करना है, है ना। दो पर्पजेस के लिए जनरली हम पोल्ट्री को रेज करते हैं। तो जो एग प्रोड्यूस करती है ना मुर्गियाँ, उनको एक्चुअली बोला जाता है लेयर। लेयर्स जो है एग्स प्रोड्यूस करती है, है ना। और जिनको मीट प्रोडक्शन के लिए ग्रो किया जाता है उनको बोला जाता है ब्रॉयलर्स। तो याद रखो broilers are generally raised for meat and layer जो है, layers are generally sorry layers are generally क्या बोलेंगे, रेज्ड फॉर एग्स प्रोडक्शन, है ना। चलो अब देखो, आ, ये कुछ आपको कुछ आ, मतलब ये दिया है, कुछ ब्रीड्स दे रखी है कि ऐसी अपनी पोल्ट्री की ब्रीड्स जिनका ओरिजिन बताया। अब जैसे अमेरिकन ब्रीड जो है पोल्ट्री की, है ना, कौन सी है, Plymouth Rock, New Hampshire, Rhode Island Red, ये ब्रीड के नाम हो गए। लेफ्ट हैंड साइड में तुमको क्या बताया, कौन से जगह से ये भाई मुर्गियाँ आई है, है ना। और राइट में तुमको बताया उनकी ब्रीड का नाम क्या है, करेक्ट। तो ये भी देखो, ये अगेन याद करने जैसी ही चीजें हैं। अगर कुछ इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताने जाऊँ इसमें से और एडिशनल इन्फॉर्मेशन, नाम तो याद करनी ही है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो याद रखनी है वो है जो अपना लेगहॉर्न, ये जो ब्रीड है, है ना, लेगहॉर्न ब्रीड तुमको कहाँ नजर आ रही है, लेगहॉर्न है अपनी मेडिटेरेनियन ब्रीड, है ना। तो Leghorn breed is a good layer. इधर करे इसका एरो, हाँ ये इधर करते हैं, This breed is generally raised, specially ये अकेली, it is used as layer, क्योंकि ये क्या करती है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में क्या बनाती है भैया, एग, एग्स प्रोड्यूस करती है, है ना। चलो, और वही अगर हम Plymouth Rock, Rhode Island Red, Aseel, Brahma, Kadaknath, इनको अगर, इनकी अगर हम बात करें, है ना, ये Plymouth Rock, Rhode Island Red और कहाँ गया असील, कड़कनाथ, ये जो स्पीसीज है ये क्या है, they are generally used for broilers. और ऐसा नहीं है बाकी तुम रेज नहीं करते, बाकी को भी करते हो, बट ये जर-, ज़रा ज़्यादा फेमस ब्रीड्स है, है ना। चलो अब वही देखो, तुमको अगर पोल्ट्री फार्म मैनेजमेंट करना है तो तुम क्या चाहोगे, मतलब क्या प्रिकॉशंस लेनी है। पहले तो तुमको ये पता करना चाहिए तुमने पोल्ट्री फार्म मैनेजमेंट करना किस लिए, तुम सिर्फ अंडों के लिए कर रहे हो कि सिर्फ, अ, मीट के लिए कर रहे हो कि भाई दोनों के लिए कर रहे हो, है ना। अ, तुमको दो डिफरेंट टाइप की ब्रीड्स अपने पास रखनी पड़ेगी अगर तुमको दोनों पर्पजेस के लिए पोल्ट्री फार्म कर, मैनेज करना है। सिंपल सी बात है ना, है ना। और, अ, पोल्ट्री जो है, मतलब अपनी ये जो एनिमल्स जो है, इनको अगर तुमको रखना है, है ना, तो भाई इनको रहने के लिए ऐसा नहीं कि पिंजरे में बंद कर दिया इतनी सी जगह, वो बेचारी मुर्गी हल, हिल भी नहीं पा रही इधर की उधर, ऐसा तो नहीं करना चाहिए, तो क्रुएल्टी हो गई, है ना। तो हमने प्रिकॉशन लेनी है कि भैया ये जो अपने एनिमल्स है, आ, they should get a spacious environment, है ना, स्पेस मिलनी चाहिए उनको, उनको डिजीज़ ना हो सके इसलिए उनका आप मतलब, अ, जो कुछ आपको उनको दवाई देनी है, है ना, ये प्रॉपर आपको करना है। अगर तुम मुर्गियों को भैया रेज करना चाह रहे हो ब-, मीट के लिए, तो उसकी जो डाइट है ये प्रोटीन रिच डाइट होनी चाहिए, सो दैट भैया मसल्स अच्छी बन सके, है ना। तो basically we need to take care of certain things. कौन सा, कि एक तो जगह, दूसरी है हाइजीन, तीसरा है डिजीज रेजिस्टेंस, है ना, और चौथा है फूड मटेरियल, करेक्ट। तो ये चीज़ें हमको हमारे एनिमल्स को दिलानी ही पड़ेगी। ये हो गया हमारा पोल्ट्री फार्म मैनेजमेंट। हाँ, अब इससे रिलेटेड एक पार्ट जो है इंपॉर्टेंट है, ये वाला तो है ही, ब्रीड्स, डिफरेंट ब्रीड्स, और साथ ही साथ देखो कुछ डिसऑर्डर्स के भी आपको नाम दिए हैं कि कई बार अपने जो पोल्ट्रीज है ना, पोल्ट्री एनिमल्स जो है, they, uh, get affected by certain, uh, diseases, है ना, स्पेशली कुछ पैथोजन जो है इनके ऊपर वही डिजीज, मतलब इनको डिजीज कॉज कर देते हैं। अनदर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इस, uh, with respect to mht-CET, है ना। तो अब देखो ये, अ, जैसे कुछ वायरल डिजीजेस है, नाम याद रखना है इनके, क्या हो रहा है उतना याद नहीं रखना है, सिर्फ नाम याद रखना है कि वायरस की वजह से देखो अपने पोल्ट्री को कौन सा डिजीज हो रहा है, रानी खेत है, bronchitis, avian flu, avian influenza, correct, bird flu जिसे बोलते हैं। बैक्टीरियल डिजीज कौन से है, पुलोरम है, कॉलरा, टाइफॉइड, टीबी, ये सारे डिजीजेस बैक्टीरियल है, है ना, सीआरडी भी जैसे। फंगल डिजीज कौन सा है, एस्परगिलोसिस, फैवस एंड थ्रश। तो ये इनको गो थ्रू कर लेना, नाम याद रखना है कि भाई कौन से पैथोजन की वजह से कौन सा डिजीज हो रहा है, ठीक। तो ये हो गई अपना, ये हो गया पोल्ट्री मैनेजमेंट।
एपीकल्चर की बात करें तो एपीकल्चर जो है, एपीकल्चर आप क्या कर रहे हो उसमें, हनी बीज को रेज कर रहे हो, है ना। और हनी बीज को आप रेज क्यों करना चाह रहे हो, क्योंकि आपको क्या मिल सके, एक तो भाई तुमको शहद मिल सके, हैं। हम भाई आ, बताया ना मैंने, हम स्वार्थी लोग, तो शहद मिलना मिलाना है हमको। साथ ही साथ बीज वैक्स जो होता है, bees wax have very good commercial properties. इसको जनरली मेकअप वगैरह में, मेकअप के जो साधन सामग्री होते हैं उसमें जनरली यूज़ किया जाता है। तो पेंट हो गया उसमें यूज़ किया जा सकता है कुछ अमाउंट में। तो एनीवे anyway, तो उसके लिए देखो एपीकल्चर भैया किया जाता है। अब एपीकल्चर तुमको करना है, हैं? सबसे पहली रिक्वायरमेंट क्या होगी, तुमको हनी बीज लगेगी ना। <laughs> तो हनी बीज जो है देखो जनरली जो यूज़ की जाती है ये अपनी है Apis dorsata, Apis florea, Apis mellifera and Apis indica. अब इन चारों में से चलो मैं तुमको ये भी बताती हूँ, हमने ऐसी हनी बी चूज़ करनी है भाई। देखो हनी तो सारी हनी बीज बना रही है, but you should choose the honey bee which will be less aggressive. काट दिया पूरा मुंह सूज गया एक हनी बी के काटने की वजह से, सोचो सौ ने काट लिया तो क्या हाल होगा। अयो देखो यार, ये जो अपनी एपिस डॉर्सेटा है इसको अपन रॉक बी बोलते हैं। तो ये जो बी है ना, वाइल्ड बी, ये बहुत शहद बनाती है यार, है ना, बहुत ज़्यादा शहद बनाती है, क्वांटिटी बढ़िया होती है, एकदम तगड़ी होती है। बट ये जो हनी बी है ये बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव है, बहुत ज़्यादा। तुम इसके छत्ते के पास चले जाओ काट देगी तुमको, छत्ते के पास आने भी नहीं, भटकने भी नहीं देगी, और पूरा मुंह सूज जाएगा इतना बड़ा है। तो ऐसे हनी बी को तुम क्यों पालोगे भाई, जिसके पास में तुम जा भी नहीं सकते, करेक्ट। तो बताना ऐसे है कि हनी बीज की डिफरेंट स्पीसीज है, but we will always prefer the species which are docile, जो ज़्यादा काटती नहीं ऐसी हनी बीज को अपन प्रीफर करते हैं, है ना। तो जैसे Apis florea, Apis mellifera, even Apis indica, ये हनी बीज जो है they are very docile type of honey bees, है ना। चलो कॉमन नेम याद रखना है। देखो अब हमको एपीकल्चर अगर करना है तो ये ऐसे कुछ इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ना, क्या क्या इंक्लूड किया जाता है इसमें। देखो अब जैसे ये अपना बी हाइव बॉक्स, करेक्ट, वो वही जो लिस्ट दी गई है उसके मतलब पता चलना चाहिए एग्जैक्टली क्या है। तो ऐसे बी हाइव बॉक्सेस हम रखते हैं, है ना। साथ ही साथ ये देखो bee hive box with comb foundation, मतलब ये कोम फाउंडेशन के ऊपर फिर अपनी हनी बीज अपना खुद का कोम बना सकेगी। फिर उसके बाद में ये मतलब हमने शुरुआत करके दे दी, तुम भाई अब बढ़ा लो अपना काम आगे। फिर देखो बी वेल, ये पूरा तुमको ढक के रखना है ना, घूंघट लेना है भैया, वेल मतलब घूंघट ही होता है ना। तो तुम क्या कर रहे हो, तुम्हारे मुंह को प्रोटेक्ट करके रख रहे हो, क्योंकि हनी भी तुम्हारे मुंह को काटनी नहीं चाहिए, मुंह को क्या कहीं भी नहीं काटनी चाहिए बेसिकली। तो वेल रख दिया तुमने, है। और स्मोकर, अब तुमको जब हनी निकालना है तो यहाँ की पूरी हनी बीज को गायब करना पड़ेगा ना थोड़ी देर के लिए, तो स्मोकर का यूज़ किया जाता है। ब्रश, इनको हटाने के लिए ब्रश यूज़ करोगे, है ना। आ, अपना अनकेपिंग नाइफ।
होम में से हनी निकालना है तो अनगेपिंग नाइफ को यूज़ कर सकते हो। फार्म नेट, वो पूरा हनी बी का छत्ता जो है कभी कभी पेड़ों वेड़ों पे भी आ जाता है ना, पेड़ों पे, घरों पे, तो उसको निकालने के लिए स्वार्म नेट का इस्तेमाल किया जा रहा है, करेक्ट। क्वीन एक्सक्लूडर, क्वीन को पूरे छत्ते में से अलग करने के लिए, आपको मालूम है ना कि हनी बीज जो है इसमें हमको दो टाइप की फीमेल्स दिखती है, वर्कर वर्कर फीमेल और क्वीन फीमेल। तो जो वर्कर है वो रिप्रोड्यूस नहीं कर पाती, क्वीन रिप्रोड्यूस कर पाती है, मतलब क्वीन एग देती है। मेल, ऑल मेल्स जिनको हम ड्रोन बोलते हैं, all male are reproductively active, है ना, बट सारी फीमेल रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिवली एक्टिव नहीं होती है। तो ये जो क्वीन है, क्वीन को बाकी हनी बीज से सेपरेट करने के लिए ये क्वीन एक्सक्लूडर होता है, करेक्ट। फिर बाद में कुछ हाइव टूल्स, ऑब्वियसली ये पूरा छत्ता तुमको खोलना है वगैरह वगैरह, तो उसके लिए कुछ हाइव टूल्स भी आपको नेसेसरी होते हैं ना। एंड ओवरऑल तुम देखो भाई, मतलब तुम अगर ये कर रहे हो एपीकल्चर अगर कर रहे हो तो तुमको ऐसा पूरा तामझाम के साथ ही रहना पड़ेगा, पूरे तुम्हारे गमबूट होने चाहिए, है ना, ये ओवरऑल होना चाहिए, ग्लव्स होने चाहिए, वेल तुमने लगाया होना चाहिए, है ना, ऐसे दिखना है भैया तुमको अगर तुमको क्या करना है <laughs> अपना एपीकल्चर अगर करना है, है ना। चलो, तो एपीकल्चर तुमको अगर करना है तो क्या लगेगा तुमको, है नॉलेज चाहिए nature and habitat of bees, अपनी हनी बीज कहाँ उग, उगती नहीं है, सॉरी, कहाँ रहती है, कौन से प्लांट को प्रेफर करती है, कौन सी हनी बी डोसाइल है, कौन सी ज़्यादा अग्रेसिव वगैरह वगैरह, ये जनरल नॉलेज होना चाहिए। सूटेबल लोकेशन तुमने चूज़ करनी चाहिए। तुमने ऐसी लोकेशन चूज़ की जहाँ पे दस किलोमीटर तक एक भी फूल पत्ती नहीं नज़र आ रही है, क्या मतलब? अरे भाई हनी बी नेक्टर पे फीड करती है, उससे बाद में ये अपनी हन, अपना हनी बनाती है। तो हम क्या चाहेंगे, ऐसी लोकेशन चाहेंगे कि जहाँ पर प्लांट की फील्ड जो है, फ्लावर की फील्ड आसपास हो, ऑब्वियस सी बात है, है ना। कैचिंग एंड हाइविंग स्वार्म, तो ये ग्रुप जो है अपने हनी बीज का जो स्वार्म है उसको कैसे पकड़ना ये हमको पता होना चाहिए, है ना। Management of hive during different season, अलग अलग सीजन में आप ये हाइव्स को कैसे मैनेज कर सकते हो ये भी हमको पता होना चाहिए, है ना। Handling and collection of honey, bee wax and other products कैसे हैंडल करना चाहिए वगैरह वगैरह। Periodic cleanliness and provision of water, ये चीज़ें हमने अगर देख ली तो भैया बन गया अपना काम, एपीकल्चर तो डन है अपने तरफ से, है ना। चलो फिर उसके बाद में नेक्स्ट जो है दैट इज फिशरीज। अब भाई फिशरीज मतलब क्या, स्पेशली अगर हम फ्रेश वाटर फिश की बात करें, हैं, तो फ्रेश वाटर फिश को तुम क्या कर सकते हो, इवन घर में भी पॉइंट बना के लगा, मतलब उनको ग्रो कर सकते हो, कल्चर कर सकते हो उनका। और मरीन फिश जो है उनका कल्चर करना डिफिकल्ट होता है, क्योंकि तुम खारा पानी के समुंदर से लेके आओगे घर में, वहाँ पे फिश फिश ग्रो करोगे, उससे अच्छा समुंदर में जाके फिश लेके आओ ना भाई, है ना। तो समुंदर की जो फिश है, मतलब अपनी मरीन वाटर की जो फिश है, उनका कल्चर करना घरों में पॉइंट बना के कल्चर करना ये डिफिकल्ट होता है, है ना, that is next to impossible. But fresh water fish जो है उनका कल्चर आराम से किया जाता है, करेक्ट।
तो अब फिश हमको क्या करती है? फिश भैया हमको फूड प्रोवाइड करती है। फिश से हमको जैसे कॉड लिवर ऑयल है, कॉड लिवर ऑयल मिल जाता है। फिश आ, से हमको ग्लू भी मिलता है, ठीक है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिलते हैं। तो स्पेशली हमको याद जो रखना है फिशरीज में, देखो दो टाइप की फिशरीज होती है। एक होती है हमारी इनलैंड फिशरीज, है ना। तो इनलैंड फिशरीज जो है, इनलैंड फिशरीज में हम क्या करेंगे, अपनी जो आ, कल्चर हम कर रहे हैं किसका, हमारे फ्रेश वाटर फिश का। यहाँ लिख दे क्या अपन, ये आ रही भैया फ्रेश वाटर फिशेस को हम कल्चर कर रहे हैं, उनको ग्रो कर रहे हैं, है ना, बाद में उनको मार्केट में ले जा रहे हैं बेचने के लिए। तो वो सब कहाँ जाएगा, अपने fresh water sorry inland fisheries में। फ्रेश वाटर फिश जो जनरली हम यूज करते हैं एज अ फूड प्रोडक्ट, कौन सी है? रोहू, कतला, मृगल, कॉमन कार्प, करेक्ट। चलो वही देखो, हम कई बार क्या करते हैं, अपने जो मरीन फिश है, मरीन फिशेस को भी तो खाते हैं भाई, ऐसा थोड़ी है सिर्फ फ्रेश वाटर की फिश को खाया जाता है। तो इसको बोला जाता है मरीन फिशरी। बट दिक्कत ऐसी है, मरीन फिशरी, मरीन फिश को तुम घर में ग्रो नहीं कर पाओगे ना, तो मरीन फिशरीज के लिए तुमको समुद्र में ही जाना पड़ेगा, वहीं से तुमको ये फिश लानी पड़ेगी, करेक्ट। तो इसके एग्जाम्पल देखो, जैसे अपना बॉम्बे डक, अरे हाँ, इनका भी हमको साइंटिफिक नेम और कॉमन नेम याद रखना है। अगेन वही जोड्या लावा टाइपचे प्रश्न येतात त्याच्यावरून, है ना। बरं, तो मरीन फिश जो है, मरीन फिशेज के एग्जाम्पल रखने हैं, याद रखना है उनके साइंटिफिक नेम के साथ, है ना। इन फिशरीज को हम, सॉरी, इन फिश को हम ग्रो करते हैं। अब देखो, हाँ, फिश फार्म अगर हमने लगाया, सपोज फ्रेश वाटर अपनी इनलैंड फिशरीज हम कर रहे हैं, तो क्या प्रिकॉशन लेनी हमने, क्या मेंटेनेंस करना है कि भैया सूटेबल साइट सिलेक्ट करनी ऑब्वियसली, है ना। एक्सकेवेशन ऑफ पॉइंट, खोदना हो पड़ेगा ना तुमको पॉइंट, ठीक है। Requirement of hatchery tank, nursery tank, rearing tank, stocking tank, ये तुमको हर त, मतलब हर काम के लिए अलग अलग टैंक तुमको बनानी पड़ेगी। एक ऐसी टैंक है जिसमें बिल्कुल छोटे छोटे से फिश है जो जस्ट डेवलप हो रहे हैं। एक ऐसी टैंक है जहाँ पे फिश क्या करेगी, अंडे दे सकेगी, एग लेकर पाएगी। कोई टैंक ऐसी है जहाँ पे आपने ऐसी फिश को बाहर निकाल लिया कि भाई अब इसको तुमको जाके बेचना ही है। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टैंक्स हमारे पास होनी चाहिए। वाटर का सोर्स हमारे पास होना चाहिए, मैन्योर होना चाहिए, है ना। अपनी फिश को प्रोवाइड करने के लिए हमारे पास फूड होना चाहिए, करेक्ट। और हम फिश को जब बाजार में लेके जाएंगे तो भाई फिश खराब नहीं होनी चाहिए, तो मतलब खराब मतलब स्पॉइल नहीं होनी चाहिए। तो वो स्पॉइलेज से बचाने के लिए भी हमारे पास कोई ना कोई या तो फ्रीजर होना चाहिए, है ना, या फिर तुमको क्या करना पड़ेगा, वही उसको सॉल्ट से मतलब घसो, ये करो वो करो। तो बेसिकली तुमको स्पिच, सॉरी स्पिच नहीं, फिश को स्पॉइल होने से बचाना है। So prevent preventing spoilage by chilling, freezing, freeze drying, sun drying, smoke drying, salting, canning, ये ऐसी बहुत सारी टेक्निक करके तुमको क्या करना पड़ेगा, फिश को कैसे ना कैसे खराब होने से बचाना है भाई। ये इस तरीके से तुम क्या कर सकते हो, ये अपना फिशरीज जो है वो कर सकते हो, वरना तो फिर तुम गए, मतलब फिर फिश भी गई तुम भी गए, है ना, पैसा तो अलग, पैसा अलग गया। एनीवे anyway, तो फिश प्रोडक्ट जो है देखो हमको क्या मिल रहा है भाई फिश से, हमको मिल रहा है fish oil, fish meal as a meal करके हम यूज करते हैं उसको, फर्टिलाइजर्स हमको मिल सकता है फिश से, फिश गुआनो मिलता है। फिश गुआनो जो it is like this sticky substance, ठीक है ना, सॉरी स्टिकी सब्सटेंस नहीं, फिश गुआनो जो है, फिश गुआनो को ही हम फिश फर्टिलाइजर भी बोलते हैं, ठीक है। दो दो बार क्यों लिख दिया पता नहीं। हाँ, फिश ग्लू और आइजन ग्लास है ना, आइजन ग्लास ये ऐसा सब्सटेंस है जो जनरली यूज किया जाता है पेंट, सोप, ऑयल, मेडिसिन वगैरह वगैरह में। तो ये अपना फिशरी हो गया। फिर उसके बाद में देखो सेरीकल्चर की बात करते हैं। अब सेरीकल्चर मतलब भैया सिल्क कल्चर। अब सिल्क कल्चर के लिए हम जो वर्म को, जिस एनिमल को यूज करते हैं उसको बोला जाता है सिल्क वर्म, है ना। और ये जो सिल्क वर्म है आ, <clears throat> इसका नाम है बॉम्बिक्स मोरी, है ना। ये Bombyx mori it is the silk worm. तो basically this is a type of moth. तो इसकी लाइफ साइकिल देखो कुछ इस तरीके से, आपको मालूम है मॉथ जो है ये क्या करती है, इट अंडरगोज मेटामॉर्फोसिस, है ना। अंडा, अंडे में से कैटरपिलर निकली, ये ऐसी कैटरपिलर, कैटरपिलर फिर बाद में क्या करती है, प्लांट के ऊपर फीड करती है और एक टाइम के बाद एक ककून बनाती है, है ना। ककून से फिर मॉथ निकलती है, फिर मॉथ अंडे देगी, फिर अंडे से वही इस कैटरपिलर निकलेगी, वही वो ऐसी लाइफ साइकिल है। हमको करना क्या होता है सिल्क प्रोडक्शन में, ये कैटरपिलर जब अपना ककून बनाती है, है ना, तो ये ककून बनाने के लिए इसने जो सब्सटेंस यूज किया वही है भाई सिल्क। हम उस सब्सटेंस को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, इसीलिए हम क्या करते हैं, ये अपना सेरिकल्चर कर रहे हैं, ठीक है। तो सेरिकल्चर में हमने जिस इंसेक्ट को यूज किया उसका नाम क्या है, बॉम्बिक्स मोरी, है ना। और बॉम्बिक्स मोरी सुपीरियर टाइप का सिल्क बनाता है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, मलबेरी सिल्क। जनरली अपना बॉम्बिक्स मोरी जिस प्लांट पे फीड करता है ना, वो भी अपना मलबेरी प्लांट ही है, मलबेरी पे ही फीड कर रहा है, ठीक है। तो देखो सेरिकल्चर मतलब क्या, rearing of silk worm and production of silk, ठीक है। मलबेरी पे फीड करता है भैया ये, और ये क्या बना रहा है, मलबेरी सिल्क बना रहा है, जो सुपीरियर क्वालिटी का सिल्क है, है ना, बहुत बढ़िया क्वालिटी का सिल्क है। उसी के साथ साथ जो मतलब और भी टाइप की सिल्क वैसे बनाए जाते हैं, जैसे तुषार सिल्क हो गया, एरी सिल्क है, ये थोड़ी सी इंफीरियर क्वालिटी है, है ना। बहुत बढ़िया क्वालिटी मतलब अपना मलबेरी सिल्क, ठीक है। और सेरिकल्चर जो है ये बहुत आसान है, मतलब इसमें तुमको बहुत इंस्ट्रूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है, बहुत मतलब रिफाइंड टेक्निक्स की ज़रूरत नहीं। इवन मतलब ऐसे लोग जो फिजिकली डिसेबल्ड है, हैंडीकैप्ड लोग जिनको बोला गया जा सकता है, they can also do this sericulture, वो भी सिल्क प्रोड्यूस कर सकते हैं, है ना। चलो तो ये अपना सेरिकल्चर हो गया। क्या रिक्वायरमेंट है देखो, हाँ, लुकिंग आफ्टर सिल्कवर्म, तुमको इनकी थोड़ी सी देखभाल करनी पड़ेगी, मतलब तुमको उनको लाल पैनल नहीं करना है, मतलब ऐसे हाँ बच्चा कैसे हो क्या हो ये सब नहीं पूछना है, है ना, बस तुमको लुकआउट करना है भैया। दूसरी चीज़ prevention from infecting agent, infection इनको हो सकता है ना, बैक्टीरिया है, फंगस है, ये इनको इन्फेक्शन कॉज कर सकते हैं, तो हमको ये प्रिकॉशन लेनी है कि बैक्टीरियल फंगल इन्फेक्शन इनको ना हो। तीसरी चीज, मतलब फिर हम क्या कर सकते हैं, बैक्टीरिसाइड फंगीसाइड ऐसे केमिकल छिड़क सकते हैं अपने मलबेरी के ऊपर, है ना। तीसरी प्रिकॉशन प्रोटेक्शन अगेंस्ट प्रेडेटर, है ना। अब जैसे, अ, चींटी हो गई, एंट है, या फिर कुछ हमारे बर्ड्स है, ये भैया कैटरपिलर के ऊपर फीड करते हैं ना, क्रोज वगैरह हो गए जैसे, तो उससे हमको ये अपने कैटरपिलर को बचा के रखना है। तो आपने एक तो क्या करना चाहिए, मलबेरी का जो फार्म होगा उसमें विजिट देती रहनी चाहिए, है ना, सो दैट ये अपने एनिमल कैटरपिलर को खा ना जाए, करेक्ट है। या फिर वहाँ पे स्केयर क्रो लगा दो, समहाउ इनको प्रोटेक्टेड हो, बेसिकली प्रोटेक्शन करना है इनका, करेक्ट। तो ये सिंपल सी रिक्वायरमेंट अपने सेरीकल्चर की। और सबसे लास्ट वाले में आता है लैक कल्चर। लैक मतलब मराठी त्याला लाख म्हणतो आपण, है ना। तो ये लैक कल्चर जो है, लैक कल्चर में हम जिस इंसेक्ट को यूज करते हैं उसका नाम है ट्रकार्डिया लैका, ठीक है, ये इंसेक्ट का नाम। अब ये ट्रकार्डिया लैका जो है, स्पेशली इसकी जो फीमेल है, ये फीमेल क्या करती है, उसके डर्मल ग्लैंड से एक पिंक कलर का ऐसा रेजिन लाइक सब्सटेंस प्रोड्यूस करती है। अब ये रेजिन लाइक सब्सटेंस जब ए, हवा के कांटेक्ट में आता है ना, तो ये थोड़ा सा सॉलिड बन जाता है, उसी को आप बोलते हो लैक। अब ये जो लैक है बन गया सॉलिड, है ना। तो जो नेचुरली जो लैक बनता है वो हमेशा इम्प्योर ही होता है। इस लैक को हमें क्या करना पड़ता है, थोड़ा सा प्रोसेसिंग वोसेसिंग करना पड़ता है एंड बाद में एक प्योर फॉर्म ऑफ लैक हमारे पास आता है। तो ये जो प्योरेस्ट फॉर्म है लैक का, उसे बोला जाता है शेलैक, ठीक है। It is purest form of lac. अब बोले मैम ये लैक को कहाँ यूज करते हैं, तो इसको भाई बहुत जगह पे यूज किया जाता है। ऑर्नामेंट्स जैसे बैंगल्स हो गया, कई बार टॉयज बनाने जा, बनाए जा सकते हैं, वुडवर्क है, इंक है, मिरर्स है, इन सारे सब्सटेंस के प्रोडक्शन में, मतलब इन सारे गुड्स के प्रोडक्शन में हम किसको यूज कर सकते हैं, हम लैक को यूज कर सकते हैं, है ना। तो देखो बहुत ही, मतलब तुम एनिमल हस्बेंड्री का पार्ट देखो तो ये बहुत ही सिंपल है, एक बार गो थ्रू करो और तुमने अगर नहीं भी रीड किया तब तभी भी तुम अपने दिमाग को लगा के इजीली आंसर कर सकते हो, है ना। चलो तो बस इतना ही था आज का अपना पॉइंट, है ना, ये देख लेना एक बार लाइफ साइकिल इसकी। तो बस इतने ही छोटे से अपने मुद्दे थे। नेक्स्ट अपनी जो क्लास होगी, मैंने तुमको पहले ही बताया, माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर वाला जो पॉइंट है, it is a little bit unrelated, तो उसको या फिर अनरिलेटेड बोलने से अच्छा वो कम्प्लीटली सेपरेट ही पॉइंट है, है ना। तो उस पॉइंट को हम क्या करेंगे, अपनी नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आ, इस लेक्चर, ये अपना जो लेसन है उससे रिलेटेड जो, आ, अगर आप चाह रहे हो कि आपको प्रैक्टिस हो सके आपकी, तो आप क्या कर सकते हो, आप अपने PW ऐप वो ओपन करके अपनी Eklavya 2.0 बैच ढूंढ लीजिए भैया, और वहाँ पे अपना ये जो लेक्चर है उसकी डी पी पीस को देखो, डी पी पीस मिल जाएगी, उसको एक बार प्रैक्टिस कर लो, समझ में आ जाएगा तुमको लेसन समझा है कि नहीं समझा, है ना। तो ऐसे ही अपने नए लेसन के साथ अपन आते रहेंगे, और तब तक के लिए all the best and thank you.